ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। हरे कृष्णा, हरि ओम। चलिए जी, तो हमने अभी तक जो पढ़ा Chapter 7 में, उसके ऊपर कोई किसी चीज़ के ऊपर हम डिस्कशन करना चाहें या आगे कंटिन्यू करें। हमने उसका पहला सेक्शन पढ़ लिया था जो शुरू के 12 श्लोक्स हैं। चलिए तो हम उसके आगे पढ़ते हैं। तो ट्वेल्थ को हम दोबारा पढ़ते हैं जो हमने लास्ट कल पढ़ा था। तो ये Chapter 7 Shloka 12, तुम जान लो कि मेरी शक्ति द्वारा सारे गुण प्रकट होते हैं, चाहे वह सतोगुण हो, रजोगुण हो या तमोगुण हो। एक प्रकार से मैं सब कुछ हूँ, किंतु हूँ स्वतंत्र। मैं प्रकृति के गुणों के अधीन नहीं हूँ, अपितु वे मेरे अधीन हैं। जैसे हम इसकी बात कर रहे थे, हम इंग्लिश में कहते हैं three modes of material nature. Material nature प्रकृति, जो प्रकृति का स्वभाव है उसके अंदर ये तीन मोड हैं, तीन गुण हैं, सतो, रजो और तमो। और अब हम इसी के ऊपर आगे बात करेंगे कि कृष्णा कैसे इनको कंट्रोल करता है और ये हमको कंट्रोल करते हैं तीनों गुण। और कृष्णा की तरफ से ही ये गुण आए हैं और कृष्णा के ऊपर ये गुण काम नहीं करते। तो यहाँ पे बताया भी है उदाहरण तक, जैसे राजा जो है वो नियम बनाता है, बहुत सारे नियम ऐसे होते हैं जो कि राजा के ऊपर नहीं लगते। तो अभी भी ऐसे होता है, पहले भी ऐसे होता था। तो ये जो हमारे यहाँ पे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैष्णव और शूद्र के चार वर्ण हैं, ये हर जगह होते हैं। ये जो करंट कॉर्पोरेट वर्ल्ड है उसके अंदर भी है। जैसे कि कोई प्रेसिडेंट है तो उसके अपने पर्क्स होंगे, उसके अपने राइट्स एंड रेगुलेशंस होंगे, उसकी अपनी कार पार्क होगी, वो रिजर्व होगी, वो कोई उसको बोनस मिलेगा, ज़रूरी नहीं है सबको बोनस मिले। I think Emirates में सबको बोनस मिलता है शायद, हो सकता है परसेंटेज अलग अलग हो, लेकिन जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ उसमें सबको बोनस नहीं मिलता। उसमें सिर्फ सीनियर मैनेजर्स को बोनस मिलता है और जो कार के लिए भी अलाउंस है, कार अलाउंस, फ्यूल अलाउंस, वो भी उन्हीं को मिलता है। तो ये सारी जगह है जो कृष्णा ने कहा है। तो यहीं से अब हम आगे जो भी देखेंगे वो थोड़े करीबन कुछ गुणों की ही बात आगे की जाएगी। तो अगर इसके अंदर नहीं है तो फिर हम आगे चलते हैं।
यह अगला है थर्टीन्थ। तीनों गुणों सतो रजो तथा तमो के द्वारा मोहग्रस्त ये सारा संसार मुझे गुणातीत तथा अविनाशी को नहीं जानता। तो क्योंकि हम इन गुणों में फंसे हुए हैं, इस वजह से हम भगवान को नहीं समझ पा रहे। अगर हम इन गुणों से हट जाएँ तो फिर सब हो जाएगा। और इसके अंदर हम देखें कि इसके अंदर रजोगुण भी है, कि रजोगुण से भी हमें परे होना है, क्योंकि रजोगुण अगर नहीं होगा, अगर रजोगुण के अंदर हम फंसे रहेंगे तो हमारे अंदर अच्छी भावना रहेगी कि हम तो बहुत अच्छे हैं। और सॉरी, हाँ सॉरी, सतोगुण, हाँ जी, सतोगुण, अगर हम सतोगुण में फंसे रहेंगे तो हमको ये रहेगा।
सतोगुण में रजोगुण नहीं सतो गलत बोल।
और काफ़ी होता है आजकल ऐसा, स्पेशली मॉडर्न सोसाइटी के अंदर जो मदर्स हैं, फादर्स हैं, माँ बाप वो इस चीज़ का बहुत लेते हैं, भाई बच्चा देखो, मतलब बच्चा बाहर है और या जो भी काम भी करता हो इंडिया में भी, कि अगर अपने गाँव से भी बाहर है, सब कुछ अपने आप करता है, लेकिन संडे के संडे या सैटरडे या फ्राइडे जो भी है, मंडे का फास्ट रखता है या मंदिर जाता है या साल में एक बार तो ये करता ही है, कम से कम ये तो कुछ करता ही है। तो वो, वो सतोगुण की भावनाओं के साथ में है कि वो अच्छा करता है। लेकिन जब इंसान को ये लगने लगेगा कि ये चीज़ मैं कर रहा हूँ तो ये इसलिए नहीं कि ये अच्छी है, इसलिए क्योंकि ये मेरा नेचर है, ये मेरा फ़र्ज़ है, जैसे कहते हैं प्रिस्क्राइब ड्यूटी है ये मेरी, है ना। जैसे कि माता जी वो हैं, डॉक्टर हैं, तो जैसे कि अगर डॉक्टर पेशेंट के लिए कुछ कर रहा है तो डॉक्टर का फ़र्ज़ है कि वो पेशेंट के लिए करे, इवन दो आजकल के टाइम के अंदर पैसे भी लिए जाते हैं, लेकिन पैसों के लिए नहीं, क्योंकि वो फ़र्ज़ है उसका, उस लिए। तो उससे भी परे होना है, और जब उससे परे हो जाएंगे तब भगवान को जान पाएंगे। अगर इसके अंदर सेवन थर्टीन के अंदर अगर कोई चीज़ हो तो बताएं, अदरवाइज़ मेन जो बताया है वो यही बताया है कि हम लोग फंसे हैं इसके अंदर, तीनों गुणों के अंदर बुरे फंसे हुए हैं, और टाइम लगेगा धीरे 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 धीरे, लेकिन क्योंकि हम इसमें फंसे हुए हैं इस वजह से हम बाहर नहीं आ पा रहे। जब निकल जाएंगे तो सत्य चित्त आनंद, और वही हमारे लिए सबसे बड़ी लिबरेशन रहेगी। अगर इसमें थर्टीन में कुछ नहीं तो हम आगे चलते हैं फोर्टीन। हाँ हाँ हाँ, ये फोर्टीन बहुत अच्छा है वर्स है। इसके अंदर भी देवी देवी ही ऋषि गुणामयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते।
ते माया में तम तरन्ति ते। कि प्रकृति के तीनों गुणों वाली इस मेरी देवी शक्ति को पार कर पाना इसलिए माया देवी कहलाती हैं। ये तीनों गुण माया की वजह से ऊपर हैं और ये माया देवी कहलाती हैं, जिनको दुर्गा देवी भी कह सकते हैं। तो इसकी वजह से हम, हमको, हम नहीं इससे ऊपर उठ पाते और ये देवी शक्ति है, भगवान की शक्ति है ये। किंतु जो मेरे शरणागत हो जाते हैं वे सरलता से इसे पार कर सकते हैं। तो अब ये शरणागत होने की क्या है? जैसे अविनाश आप अक्सर कहते हैं कि जो चैप्टर 18 का सिक्सटी सिक्स्थ वर्स है वो आपको बड़ा पसंद है कि भाई
सर्वधर्म परित्यज्य माम शरणं व्रज अहम तो है सर्व पापो भय मोक्षामि मा शुचः।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। तो उसमें एक ही काम करना है कि सरेंडर करना है। लेकिन अब सारी परेशानी यहाँ है कि वो सरेंडर करने का क्या मतलब है? तो अक्सर लोग बहुत सारे ऐसे हैं जो कि बस कहते हैं कि भाई हम अपने फैमिली का पेट पाल रहे हैं और क्या चाहिए, ये हमारी तरफ से यही सरेंडर है। तो वो उस वर्स को उस तरीके से ले लेते हैं और उनके हिसाब से वो जस्टिफाई है कि भाई हम एक हस्बैंड हैं या वाइफ है, उसने अपना काम कर दिया फैमिली का, और क्या है, खाना बना दिया और पैसे कमा लिए, बच्चों को पढ़ाई वढ़ाई करा दी, और क्या करना है, यही सारे करते हैं, यही हम कर रहे हैं, यही भगवान ने कहा है मेरी शरण में ले लो। तो शरण में क्या लेना है, जो हमारा कर्तव्य है, हम गृहस्थ हैं, गृहस्थ का अपना पालन कर रहे हैं, हो गया बस, शरण में भगवान के आ गए, बाकी भगवान संभाल लेंगे। तो अब इस चीज़ को कैसे समझा जाएगा? तो यही है कि अगर यही एक वर्ष था तो भगवान सबसे पहले ये कह देते अर्जुन मेरी शरण में आ, और फिर लेकिन क्यों भगवान ने बाकी सारी चीज़ें समझाई? ताकि
भैया पूरी लाइन बोल देता हूँ फिर।
जी जी।
Surrender to me, surrender to me, perform your all duty without any attachment and without any expectations.
बिल्कुल।
अगर वो बंदा कह रहा है अगर मैं बीवी बच्चे पाल रहा हूँ, माँ पाल रहा हूँ, बिना अटैचमेंट के पाल रहा है, बिना एक्सपेक्टेशन के कर रहा है, तब तो ठीक है, उसे सरेंडर कर दिया।
जी। जी। हम्म। बिल्कुल।
नहीं तो भैया नहीं करा।
नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया। और ये देखिए ना, जो इंसान सुबह उठता है, ऑफिस जाता है, सब कुछ करके आ जाता है, उसके, उसकी लाइफ में भगवान तो कहीं आए ही नहीं। वो तो अपना कर्म कर रहा है, लेकिन भगवान वो हम कह सकते हैं कि भाई वो सकर्म है, कर्म कर रहा है वो, और हो सकता है वो कुछ उम्मीद भी ना करे वापस, लेकिन फिर भगवान का एलिमेंट नहीं डाला। अगर भगवान का एलिमेंट नहीं डाला तो ये टेम्परेरी रहेगी चीज़। तो अब अपने ऋषि नहीं ज्वाइन हुए, लेकिन ऋषि से जो बात हुई हो रही थी, जो उन्होंने कहा कि कोई अगर करे सच्चे दिल से, वो जब तक अगर वो किसी को सरेंडर इन अ सेंस कि अपने फलों को किसी को अर्पित ही नहीं करेगा वो, कि जो मेरे को फल मिल रहे हैं, हाँ हाँ बड़ी लंबी उम्र है, ऋषि की बात करी और ऋषि आ गए।
तो लेकिन चलें, हम धीरे धीरे जब वहाँ तक पहुँचेंगे तो हमें और क्लियर होगा। हरे कृष्णा ऋषि। तो हम Chapter 7 का भी अभी हमने फोर्टीन्थ वर्स पढ़ा है। इसके तात्पर्य में कोई और चीज़ हो तो बताएँ प्लीज़। अदरवाइज़ मेन भगवान ने यही कहा है कि ये मेरी गॉडली देवी शक्तियाँ हैं, तो हम इसे नॉर्मल नहीं मान सकते, ये भौतिक नहीं है तीनों जो हैं। हाँ, ये हैं भौतिक संसार में, लेकिन ये भगवान ने जब क्रिएट करी थी, जैसे हमने वो देखा था जो दुर्गा देवी क्रिएट हुई हैं वो भौतिक संसार से ऊपर क्रिएट हुई हैं, वो ट्रांजिशन में है। आध्यात्म और भौतिक दोनों जगतों के बीच में जो हैं, जहाँ शिव जी हैं, तो वहाँ पे हैं। और हम कर भी नहीं सकते, हम ओवरकम ही करना हमारे लिए बहुत मुश्किल है जब तक हम सरेंडर ना कर दें। तो ये ऐसे मानी जाती है कि भाई ऐसी समझें एक रस्सी से हम बंधे हैं जिसको हम अपने आप नहीं खोल सकते। हम तभी खोल सकते हैं जब हम किसी को एक्सटर्नल फोर्स से एक्सेप्ट करें। और इसके अंदर और श्वेताश्वतर उपनिषद का भी एग्जाम्पल है। और भगवान शिव के बारे में यहाँ पे लिखा है कि भगवान शिव क्या कहते हैं कि विष्णु ही हैं जो सबको करते हैं। इसके बारे में भी एक चीज़ आती है कि विष्णु, वाह, चलें इस पे हम बाद में आते हैं। लेकिन ब्रह्मा और शिव कितनी हेल्प कर पाते हैं इसके बारे में भी आगे आता है। तो लेकिन चलिए हम आगे बढ़ेंगे। तो अगले चार वर्सेस हैं। अब ये फोर्टीन, थर्टीन, फोर्टीन का एक हो गया जिसमें ये तीनों गुणों के बारे में बताया है। अब जो अगले चार आएंगे उसमें और आगे जो बताया जाएगा कि सरेंडर के बारे में और बताया जाएगा कि भाई सरेंडर करना चाहिए, और जो सरेंडर नहीं करेगा उसका क्या होगा। अब धीरे धीरे दोनों तरफ के पहलू दिखेंगे इसके अंदर। अगर सेवन फोर्टीन के तात्पर्य में कुछ हो तो प्लीज़ बताएं आप। चलिए तो हम आगे चलते हैं। यहाँ पे अगर तात्पर्य में आपने पढ़ा हो तो तात्पर्य में एक चीज़ कहते हैं कि शिव जी के लिए स्पेशली कि शिव जी जो हैं वो माने बिल्कुल विष्णु भगवान के लेवल पे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा अंतर है कि विष्णु भगवान कभी भी ये जो माया है इसके टच में नहीं आते। जैसे यहाँ पे लिखा है, वेल पिछले वर्ष में जो लिखा था कि मैं उनके परे हूँ, मेरे ऊपर काम नहीं करती। लेकिन जो शिव जी हैं वो माया के टच में रहते हैं। अब ये टच है वर्ड, इसमें ये नहीं कह रहे कि माया उनके ऊपर काम करती है, लेकिन हाँ क्योंकि वो माया के टच में हैं तो माया उनके ऊपर काम कर सकती है। लेकिन ऐसा, और जो एग्जाम्पल भी कुछ हैं, लेकिन विष्णु भगवान कभी भी माया के टच में नहीं आते। जिस तरीके से हमारे शास्त्रों में है कि माया देवी की जो उत्पत्ति हुई वो लक्ष्मी देवी से हुई और लक्ष्मी देवी की उत्पत्ति विष्णु भगवान से हुई। लेकिन शिव जी और माया देवी या दुर्गा देवी या पार्वती जी, सती, जो भी नाम आप देना चाहें, क्योंकि वो सारे एक ही इनकारनेशन है, तो वो दोनों मिलकर आगे सृष्टि का संचालन करते हैं, मतलब शुरुआत करते हैं, उत्पत्ति करते हैं। तो चलिए, अगर इस वर्ष में कुछ नहीं तो हम सेवन फिफ्टीन पे चलते हैं और यहाँ से लेके अगले चार वर्सेस जो हैं वो हम देखेंगे कि इन गुणों को के अंदर कौन होता है कौन नहीं होता। तो जो निपट मूर्ख है, अभी उसकी बात हो रही है जो इन गुणों के अंदर फंस गया है, जो हम अक्सर सभी हैं। जो निपट मूर्ख है, जो मनुष्य में अधम है, जिनका ज्ञान माया द्वारा हर लिया गया है, तथा जो आसुरों की नास्तिक प्रकृति को धारण करने वाले हैं, ऐसे दुष्ट मेरी शरण ग्रहण नहीं करते। अभी आपने अविनाश एक बात कही थी कि अगर कोई माँ ऐसे है जो किसी के बारे में, अपने बच्चे के बारे में सोचती है, कोई और है जो अपने रिलेटिव्स के बारे में सोचता है, तो एक तरीके से देखा जाए वो इसमें आ गए जिसके अंदर भाई हम्म, अविनाश मेरे ख्याल से अभी अभी एग्जिट नहीं, अविनाश तो है। अच्छा अच्छा, मुझे ऐसा लगा कि कुछ हुआ, ओके, कुछ तो हो रहा है, कुछ आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन चलिए, तो वो इसके अंदर आ जाते हैं जहाँ ज्ञान माया द्वारा हर लिया गया है, इसलिए अपने बच्चे और दूसरे बच्चे में डिफ्रेंशिएशन होता है कि भाई या तो इंसान अगर सबकी, सबके बारे में सोचे अच्छा तो, तो सही है, जिसमें अपना बच्चा भी आएगा दूसरे का भी बच्चा आएगा, अपना रिलेटिव भी आएगा दूसरे का भी रिलेटिव आएगा। लेकिन अगर सिर्फ अगर अपने बच्चे के बारे में सोचा जा रहा है तो वो माया के अंतर्गत रह के सोचा जा रहा है। तो यहाँ पे असुरों की बात हुई है, तो असुरों की नास्तिक प्रकृति को धारण, तो मतलब नेचर की बात हुई है कि हम असुर नहीं हैं, लेकिन हाँ असुरों वाली प्रकृति हमारे अंदर डेवलप हो सकती है। वो हो सकता है एक महीने के लिए हो, हो सकता है एक साल के लिए हो, हो सकता है क्षण भर के लिए आए, हम उसके अंदर कोई गलत डिसीजन ले लें, रेस्ट ऑफ द लाइफ हम उसके लिए रोते रहें। जैसे काफ़ी लोग होते हैं जो गुस्से में आके खून कर देते हैं, बाद में जेल में जाके उनसे पूछो तो वही कहते हैं बस उस पल क्या हुआ कह नहीं सकते थे हम, क्योंकि उस पल वो जो प्रकृति थी उन्होंने उसको सींचा और वो प्रकृति एकदम से एक्ट हो गई। तो जीवन भर का काम है, ऐसा नहीं है कि एक बार समझ के बस एक पल में सब कुछ हम समझ जाएंगे। लेकिन और कुछ इसमें अगर हो तो प्लीज़ बताएं।
अदरवाइज कौन से लोग इंटेलिजेंट हैं, कौन से हार्ड वर्किंग हैं, उसी के बारे में बताया है कि हार्ड वर्किंग तो बहुत मिलेंगे, लेकिन अक्सर बल्कि मेरे को तो ऐसे ही लगता है इंडस्ट्री के अंदर जो ज़्यादा हार्ड वर्क करता है वो वो है जिसे कम पैसे मिलते हैं। ओके, अभी ऋषभ गए हैं शायद, आई थिंक इंटरनेट की कोई प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन क्योंकि आप देखें जो जो लैडर में सबसे ऊपर होते हैं, ऐसा लगता है वो इंटेलेक्चुअली ज़्यादा होते हैं और हार्ड वर्क अक्सर वही कर रहे होते हैं, स्पेशली दुबई जैसी जगह पे देखें जो कि गर्मियों में भी पेट्रोल पंप स्टेशन पे पेट्रोल भर रहे होते हैं और हम अंदर आराम से एसी की गाड़ी में बैठे होते हैं। तो हार्ड वर्क से ज़्यादा ज़रूरी है कि ज्ञान लें, तो चाहे हम उनके लिए कहें कि वो भौतिक ज्ञान लें और अच्छी नौकरी करें, या फिर जो हम अपना आध्यात्म के ज्ञान की बात कर रहे हैं उसकी बात। चलिए तो ओके, ऋषभ वापस आए हैं, ऋषभ का फिर से स्वागत है। तो ये अगर हम वर्स फिफ्टीन पढ़ रहे हैं, इसके अंदर नाम आते हैं मूढ़ा, नराधमा, माया प्रथा, असुरा, ये चार अलग-अलग किस्म के वो माने जाते हैं। तो इन चारों को इसके अंदर लगाया गया है कि वो सारे, अगर आप देखें यहाँ पे नंबर एक मूढ़, जो है कठिन प्रश्न श्रम कर, करने वाले। फिर नंबर टू दूसरे प्रकार के दुष्कर्मी नराधम, अर्थात अधम व्यक्ति कहलाता है। फिर तीसरा तीसरा दुष्कृत्य तीसरी श्रेणी में आता है। फिर चौथा दुष्कृत्य की चौथी श्रेणी है आसुर भाव। तो ये चार जो हैं, ये यहाँ पे लिखा है कि नहीं लिखा कि कौन से, ये किसी एक ग्रंथ में बताए हुए हैं, किसी पुराण में है, उपनिषद में है। दुष्कृति कभी भाव भी भाव, तो कौन से उसमें बता रखे हैं मेरे को याद नहीं, लेकिन इसके अंदर इसका मेंशन होना चाहिए। तो लेकिन ये चार तरीके के लोग होते हैं। तो यही बताया गया है कि वो चारों के चारों जो होते हैं उनमें जो एक चीज़ कॉमन है वो यही है कि वो चारों के चारों इसी के अंदर आते हैं कि वो उनका ज्ञान माया द्वारा हर लिया गया। काफ़ी बड़ा परपट है इसका, लेकिन जो मेन चीज़ बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं। हमारी हमारी अपनी लाइफ के अंदर हमको ये चारों लोग मिलते हैं और कई बार हम खुद ही ये चारों में से कोई ना कोई होते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम Bhagavat Gita पढ़ रहे हैं तो हम हमेशा धर्म का ही काम करते हैं। बहुत बार हम अधर्म करते हैं, बहुत बार हम मूर्ख मूर्ख वाले काम करते हैं। प्रपदंते जो हमें शरण लेनी चाहिए वो शरण हम नहीं ले पाते, लेनी चाहिए। तो लेकिन ये बहुत अच्छा वर्स है। चलिए, अगर इसके तात्पर्य में कोई चीज़ हो तो प्लीज़ बताएं।
चलिए तो हम सेवन सिक्सटीन पे चलते हैं। सेवन सिक्सटीन भी एक ऐसा वर्स है जो हमको याद करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर ऐसे चार लोगों के बारे में बताया है जो Bhagavat Gita पढ़ते हैं। सिर्फ Bhagavat Gita ही नहीं, एक्चुअली जो शास्त्र की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो हम छः लोग यहाँ पर हैं, तो हम ये सोच सकते हैं कि हम कौन सी कैटेगरी में आते हैं। हे भरत श्रेष्ठ, चार प्रकार के पुण्य आत्मा मेरी सेवा करते हैं। तो हम कहते हैं कि जब हम शास्त्र पढ़ रहे हैं, सेवा है। जैसे भगवत भागवतम के बारे में आते हैं, नित्य भागवतम सेव्य, कि भागवतम को हमें रोज पढ़ना चाहिए, वो भागवतम की हम सेवा कर रहे हैं। आर्थ, जिज्ञासु, अर्थार्थी तथा ज्ञानी। तो कोई, जैसे हमने कहा कि कोई अर्थ की जग उससे आएगा, किसी को कुछ चाहिए, जैसे कर्म कांड बहुत सारे हैं, जिज्ञासु है कोई, क्यूरियस है, और कोई अर्थार्थी है, ये भी उसी के अंदर आता है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है कि अगर आप देखें तो हम इन चारों में से किसी ना किसी में होंगे ही होंगे, और भगवान ने यहाँ पे कितने अच्छे से बता रखा है। अगर हम चाहें तो लास्ट जो वर्ड
ये आर्थ और अर्थार्थी।
आर्थ और अर्थार्थी में क्या फ़र्क है, इसमें भाई बहुत अच्छा फ़र्क है। मैं आपको इसमें से देख के बताता हूँ, बल्कि मैं एक वो शेयर करता हूँ आपके साथ जिसके अंदर टेबुलर फॉर्म के अंदर लिखा है क्या है, लेकिन मैं आपको इन जिस्ट बताता हूँ कि है क्या। अगर मैं अगर पहले करें हम आर्थ जो है, ओके, आर्थ जो है उसका मतलब होता है जो मतलब दुखी है। जैसे मेरे एक फ्रेंड के फादर एक्सपायर हो गए, तब उन्होंने Bhagavat Gita उठाई, तब उन्होंने माना कि यार कुछ तो है, कोई भगवान जैसी कोई चीज़ है कि हम बचा नहीं पाए उनको। और या फिर एंड में उनके फादर के साथ जो हुआ तो वो, वो डिस्ट्रेस्ड हुए, वो स्ट्रेस में थे, तो वो अर्थ हुए। फिर अर्थार्थी जो कि हमने कहा कि वो लोग होते हैं, तो आर्थ अर्थार्थी, तो अर्थार्थी वो लोग हैं जो कि पैसा चाहते हैं, जैसे कर्म कांड करके जो लोग पैसे को ले लेना पसंद करते हैं, वो कि भगवान की पूजा करेंगे या गणेश जी की पूजा करेंगे, ये मिल जाएगा। मैंने शायद बताया हो, मेरे साथ में भक्ति शास्त्री में एक स्पेनिश थी, स्पेन से, तो वो पूछती क्योंकि उनको मालूम है हिंदुस्तान से, वो कहते हैं आपको गणेश जी के बारे में क्या मालूम? मेरे को जो मालूम था मैंने बताया। तो कहती हैं हाँ मैंने भी यही सुना है कि कोई भी लाइफ के अंदर अगर आपको दिक्कत हो ना तो गणेश जी पूरे कर देते हैं। मैंने कहा बिल्कुल, उनको विघ्न हर्ता कहते हैं, तो विघ्न ऑब्स्टिकल्स, कोई भी ऑब्स्टिकल होगा वो हटा देंगे आपके मार्ग से।
तो वो कहती हैं हाँ तो इसलिए ना मैंने अपने पास छोटे से गणेश जी रखे हुए हैं। तो किसी ने पूछा वही डिवोटी का, तो उन्होंने कहा भाई वो इस्कॉन के अंदर ही नहीं, तो जो टीचर थे बल्कि उन्होंने ही कहा, कहते लेकिन और वो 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 टेंपल में ही रहती हैं, वो ब्रह्मचारी हैं, ब्रह्मचारी हैं, उनको कुछ और कहते हैं क्योंकि फीमेल हैं कुछ और कहते हैं, भक्तिन कहते हैं, भक्तिन, भक्त और भक्तिन। तो उनको कहा कि भाई आप तो भक्तिन हैं, तो आप कृष्ण की पूजा करेंगी तो फिर वो भी ऑब्स्टिकल हटा देंगे। फिर वो कहते हैं कि हाँ बात तो ये भी सही है, लेकिन कृष्ण थोड़ा टाइम लेते हैं ना, गणेश जी थोड़ा जल्दी कर देंगे। अरे हाँ चलो ये भी बात आपकी सही है, लेकिन वही कि भाई किसी का मन आपको विचलित नहीं करना चाहिए, लेकिन हम ये समझ सकते हैं कि वो इंसान भी थोड़ा सा फंसा है, लेकिन वो अर्थार्थी के अंदर यहाँ पर आएंगे कि उनको कुछ चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि उनको पैसा चाहिए, लेकिन उनको कुछ चाहिए। और फिर आता है जिज्ञासु। जिज्ञासु वो है जो इंक्विजिटिव, कि अरे यार क्या है, क्या ये Bhagavat Gita चीज़ क्या, ये तो पता लगे कि क्या चीज़ है। और जो ज्ञानी हैं, तो ज्ञानी तो वो हैं जो कि जिनको मालूम है कि कुछ सत्य है। मतलब जिज्ञासु जो है वो सिर्फ उन्हें बस थोड़ा सा डिफरेंस का है कि हाँ कुछ डिफरेंस है वो पता करो, कि हो सकता है कोई क्वेश्चन पढ़ने लग जाए कि Bhagavat Gita में क्या लिखा है, वो जिज्ञासु में आ गए। लेकिन ज्ञानी वो हैं जो कि उनको ये पता लग गया है कि यहाँ से आपको सच मिलेगा, एब्सोल्यूट ट्रुथ, जो सच्चाई है वो मिलेगी, और उसके हिसाब
भैया चारों एक बार दोबारा बता दो कि शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में चारों एक बार दोबारा बता दो।
जो
मेरा फोन आ गया था, मेरा मिस हो गया।
हाँ, जो आर्थ है, आर्थ हो गया जो दुखी है, आर्थ जो दुखी है, और अर्थार्थी जो कुछ कुछ चाहता है, अर्थार्थी, और जिज्ञासु जो जिज्ञासा कर रहा है, इंक्विजिटिव, और ज्ञानी जो कि एब्सोल्यूट ट्रुथ को ढूंढ रहा है। तो आर्थ के ऊपर अर्थार्थी है, अर्थार्थी के ऊपर एक तरीके से जिज्ञासु है, और जिज्ञासी से ऊपर ज्ञानी है। तो हम अगर देखे जाएं तो इस वक्त सारे के सारे ज्ञानी हैं, चाहे हम किसी भी मार्ग से आए हों। मतलब आखिरी में आप ज्ञानी बनोगे, और ज्ञानी वो वो ज्ञानी नहीं जो ज्ञान मार्ग का ज्ञानी है, वो ज्ञानी जो बस कुछ उसको ये पता लग गया कि हाँ सच्चाई क्या है उसको ढूंढो। फिर वो ज्ञानी चाहे भक्ति में लगे, चाहे ज्ञान मार्ग में लगे, चाहे अपना साधना में राजयोग में लगे, या फिर एंड में भक्ति में लगे। तो अगेन आर्थ जो दुखी है, अर्थार्थी जो कि कुछ चाहता है, जिज्ञासु जो कि जिज्ञासा से भरा है, इंक्विजिटिव है, क्वेरी कर रहा है, और ज्ञानी जो कि भगवान को ढूंढ रहा है, एब्सोल्यूट ट्रुथ को ढूंढ रहा है, चाहे वो ब्रह्मन को ढूंढ रहा हो, परमात्मा को ढूंढ रहा हो, या भगवान को ढूंढ रहा हो, लेकिन वो वो एक उसको ढूंढ रहा है बस।
ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये चारों हम आते हैं बार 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 इसके अंदर से आएंगे कि भाई इनमें से आप कोई हो, और अलग अलग टाइम पे आप अलग अलग हो सकते हो, ऐसा भी है। कभी हो सकता है महीने दो महीने बाद कुछ दुख आ जाए, तब आप Bhagavat Gita उठाओ तो आप एक आरती की तरह उसको ढूंढ रहे होगे। और कभी मानो द्वैत अद्वैत का डिस्कशन होने लग जाए, तब आप जिज्ञासा से कुछ चीज़ इसमें से ढूंढने लगोगे, तो फिर उसमें कुछ होगा। और अदरवाइज ज्ञानी की तरह अगर सब कुछ सही चल रहा है तब कर रहे हैं, तो बिल्कुल वो ज्ञानी की तरह है कि सब सही चल रहा है, हमें कुछ चाहिए नहीं, हमें कोई जिज्ञासा नहीं है, लेकिन हम सच्चाई को ढूंढना चाह रहे हैं, भगवान तक पहुंचना चाह रहे हैं। तो और यहाँ पे रेफरेंसेस वगैरह दे रखे हैं। Bhakti Rasamrita Sindhu, nectar of devotion English में, बहुत अच्छा, बहुत गजब ग्रंथ अपना छोटा सा ये रूप गोस्वामी जी ने लिखे हैं, nectar of instruction, nectar of devotion, Upadeshamrita और भक्ति रसामृत सिंधु। तो ये इसके अंदर भक्ति के बारे में बहुत कुछ बताया है। तो हमको ये Bhagavat Gita ख़त्म करने के बाद वो पढ़नी चाहिए। छोटी छोटी सी हैं, भागवतम पढ़नी चाहिए, लेकिन भागवतम बहुत बड़ी है, ये छोटे छोटे से हैं, बहुत छोटे हैं। तो और सेवन सिक्सटीन में कुछ हो तो प्लीज़ बताएं, अदरवाइज़ हम सेवन सेवनटीन पे चलेंगे। और फिर कभी टाइम हुआ तो सेवन फिफ्टीन और सेवन सिक्सटीन को मिलाकर हम बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। सेवन फिफ्टीन में भी जो चार अलग अलग कैटेगरीज दी हैं और बहुत बड़ा परपट है, तात्पर्य है, तो वो उसमें से हर एक इंसान यहाँ पर सेवन सिक्सटीन के अंदर जो चार हैं उसमें कैसे मैच करता है वो एक बहुत अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम अच्छा लगेगा और फिर हमें हर एक उसकी अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करनी पड़ेगी, जो कि हम कर सकते हैं करना चाहें तो। और मेरे पास कुछ टेबल्स हैं, अगर कभी चाहिए हो आप तो बताइए, मैं वो शेयर कर सकता हूँ आपके साथ में, और उससे क्लियर हो सकता है। लेकिन मेन ये है, बल्कि मैंने शायद एक शेयर, वो इंग्लिश में है मेरे पास एक गीता नोट्स, तो वो बहुत अच्छे एक प्रभु जी हैं, उन्होंने गीता के बहुत अच्छे नोट्स बनाए हैं, तो टेबल्स भी बनाई हैं, तो टेबल्स कभी-कभी ईजी रहती हैं। चलिए, तात्पर्य में से और कोई चीज़ हो तो प्लीज़ बताएं, अदरवाइज़ हम सत्रहवें पे अगले पे चलेंगे, जिसके अंदर अब ज्ञानी के बारे में बताया है कि इतना सब कुछ करने के बाद भगवान बता रहे हैं कि भाई कौन है ज्ञानी। चलिए, अगर हम सत्रहवें को देखें तो इनमें से जो परम ज्ञानी है, तो अभी चार का बताया, लेकिन उसके बाद उसके आगे का, इनमें से जो परम ज्ञानी है और शुद्ध भक्ति में लगा रहता है वह सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि मैं उससे अत्यंत प्रिय हूँ और वह मुझे अत्यंत प्रिय है। यहाँ पे देखें, भगवान ने ये नहीं कहा कि मैं कोई पार्शियल हूँ उसकी तरफ़। नहीं, मैंने कहा मुझे प्रिय है। ऐसा नहीं कि मैं मुक्ति उसी को दूँगा। नहीं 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 कोई पार्शियलिटी नहीं है भगवान के पास में। लेकिन वो मुझे प्रिय है। जैसे ऐसा नहीं है कि मैं दुशासन के साथ में कुछ गलत करूँगा। दुशासन का अपना कर्म का जो फल उसको मिला है वो है। लेकिन हाँ क्योंकि अर्जुन मेरी बात सुन रहा है तो वो मेरे को प्रिय है और वो मेरे को श्रद्धा भक्ति भाव से और अपने घर में भी देख सकते हैं। हमारे अगर दो बच्चे हैं, एक प्यार से बोलता है, एक हमसे लड़ाई करके बोलता है तो हमें कौन प्रिय होगा? लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे के लिए हम कुछ गलत करना चाहेंगे, लेकिन प्रिय हमको वही होगा जो प्यार से बोलेगा। तो वो चारों हैं जो आखिरी में हमने कहा ज्ञानी, लेकिन उसमें भी, भी जो परम ज्ञानी है, और जो परम ज्ञानी होगा वो क्या करेगा? वो शुद्ध भक्ति करेगा। अगेन भक्ति, शुद्ध भक्ति में लगा रहता है, वह सर्वश्रेष्ठ है। तो हमने देखा, पहले भी देखा हमने कि भगवान ने कहा योगियों में कौन सा योगी मेरे को सबसे अच्छा है, ज्ञानियों में कौन सा ज्ञानी मुझे सबसे अच्छा है। अभी परम ज्ञानी और उसमें भी मेरे को भक्त, और ये आगे फिर आएगा या ज्ञानियों में सबसे, योगियों में सबसे। तो ये कंपैरिजन करके साफ साफ बताएँ कि भक्ति ही है जो मुझे सबसे अच्छा लगेगा। और फिर वो भक्त भी है, क्यों भक्त है, कैसे भक्त है? क्योंकि वो ये सारी कामनाओं से दूर हो जाएगा और उसे और कुछ नहीं चाहिए, भक्त के अलावा कुछ चाहिए ही नहीं। और क्योंकि भक्त के अलावा भक्त भगवान के अलावा भक्त को और कुछ नहीं चाहिए, इसलिए उसके अंदर कोई डिज़ायर्स ही नहीं है। जैसे हमने देखा ध्रुव महाराज आए, प्रहलाद महाराज आए, और बहुत से एग्जाम्पल हैं। जब भगवान उनके सामने आए तो उन्होंने कुछ मांगा ही नहीं, कुछ भी नहीं मांगा कि मेरे को ये दे दो, मेरे को वो दे दो। नहीं, भगवान आपके दर्शन हो गए, मेरे को अपने साथ ही ले चलो आप, ऐसी कोई नहीं मेरे को यहाँ पे माँ बाप से, बीवी से, बच्चों से कोई हो। कल ख्याल ये दो एग्जाम्पल जो मैंने दिए, इनके सामने तो ये दोनों बच्चे ही थे, तो इनके तो कोई ऐसे, हाँ माँ बाप से ज़रूर उनका लगाव था, लेकिन अदरवाइज़ कोई बीवी बच्चे थे नहीं उनके, तो ऐसा कोई लगाव था ही नहीं। इसलिए हम कहते हैं कि ऋषि के पास सबसे अच्छा अवसर है, तो ऋषि मौका देख के आप लग जाएं। और ऋषि से याद आया, अगर सेवन सेवनटीन में और कोई चीज़ तात्पर्य में हो ऐसी तो प्लीज़ बताएं। नहीं,
आगे चलता है।
आगे चलते हैं, चलो ऋषि आप पढ़ेंगे क्या प्लीज़ आगे का सेवन एटीन?
मैं मैं पढ़ता हूँ।
जी मैं पढ़ता हूँ। हाँ। अ, निस्संदेह ये सब उदार चेता व्यक्ति हैं, किंतु जो मेरे ज्ञान को प्राप्त है उसे मैं अपने ही समान मानता हूँ। वह मेरी दिव्य सेवा में तत्पर रहकर मुझे सर्वोच्च उद्देश्य को निश्चित रूप से प्राप्त कराता है करता है।
क्या बात है, धन्यवाद, thank you, very nice.
तो निसंदेह, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसमें जैसे लिखा है उसे मैं अपने ही समान मानता हूँ। तो यहाँ पे कहीं पे भी Bhagavat Gita में क्या यही मिलता है कि वो मैं ही हूँ, मेरे समान मानता हूँ, राइट? कि मतलब ये भगवान की उदारता है कि भगवान कह रहे हैं उस भक्त को। बल्कि और जैसे हमने अम्बरीश महाराज के उसमें देखा कि जब दुर्वासा मुनि भागते हुए जाते हैं और कहते हैं विष्णु भगवान ये आपका चक्र मेरे पीछे पड़ गया, इसे रोको। कहते हैं ये मैंने चलाया ही नहीं आपके ऊपर, ये मेरे भक्तों, आपने अम्बरीश महाराज के वो मारने की कोशिश करी तो ये मेरे भक्तों को बचाने के लिए अपने आप ही चला गया, तो जिसको मैंने शुरू ही नहीं किया उसे मैं रोकूं कैसे? तो कहते फिर क्या करूं? कहते भक्त की वजह से गया, भक्त के पास जाओ। तो वो अम्बरीश महाराज के पास जाते हैं और अम्बरीश महाराज हाथ जोड़ के उनको कहते हैं प्लीज़ ये, ये दुर्वासा मुनि मेरे पूजनीय हैं। हालांकि उन्होंने दुर्वासा मुनि ने अपने बाल निकाल के राक्षस पैदा कर दिया जो मार दे उनको, लेकिन वो हाथ, वो डिवोटी हैं, वो भक्त हैं। तो वो भक्त हाथ जोड़ के कह रहे हैं कि प्लीज़ आप छोड़ दीजिए। तो कहने ही मारे कह रहे हैं, और भगवान और कई जगह कहते हैं कि मैं, मैं भक्त की सेवा करने के लिए तैयार हूँ। जैसे कि हमने देखा भगवान अर्जुन का रथ चला रहे हैं, रथ कौन चलाता है? और एक जगह वर्णन आता है उस टाइम के अंदर, महाभारत के अंदर, जब इतनी लड़ाई हो रही होती होती है तो जो ऊपर रथी है वो अपने जो चैरिएटर है, सारथी है, उसको कैसे बताता है कि भाई लेफ्ट जाना है कि राइट जाना है कि रुकना है कि आगे जाओ, वो अपने पैर से मार के उसे बताता है। ऐसा एक जगह आता है। तो अर्जुन कृष्ण भगवान को पैर से मार मार के ये बताते थे कि भाई आपको इधर जाना है उधर जाना है। ये नहीं कि भगवान वहाँ पे बैठे हैं तो भगवान, भगवान ने पूरी सेवा करी अपने भक्त की। वह उसे मैं अपने ही समान मानता हूँ। वह मेरी दिव्य सेवा में तत्पर रहकर मुझ सर्वोच्च उद्देश्य को निश्चित रूप से प्राप्त करता है। तो पूरी पूरी वो देते हैं। बल्कि आज एक मॉर्निंग में लेसन सुन रहे थे, उसके अंदर एक राधानाथ स्वामी जी महाराज हैं, वो मुंबई के अंदर जो टेम्पल है उसके अंदर है। वो बहुत बहुत डाउन ऑफ अर्थ है, अमेरिकन है वो, लेकिन इंडिया में ही रहते हैं। बहुत उनके मतलब वो, वो योगी, आ, अविनाश आपको अष्टांग योग और उसमें राजयोग में बहुत पसंद है। वो उनकी एक यूट्यूब की है my my encounter with Himalayan yogi, तो गूगल में मिले, वरना मैं आपको ढूंढ के भेज।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मुझे पता है।
जी वो
I notice मैंने पढ़ी नहीं बट I notice.
जी, उनकी एक बहुत प्यारी किताब भी है, लेकिन वो राधानाथ स्वामी जी मैं मिला हूँ उनसे फेस टू फेस, दो बार मिला हूँ मैं उनसे, और एक बार लंदन में, एक बार फ्रांस में, इटली में। तो इतने इतने काम, इतने कंपोज, और वो वो बहुत बड़े स्वामी हैं। मतलब उनके जो उनके जो डिसाइपल्स हैं वो वर्ल्ड रिनाउंड है। आपने नाम सुना हो शायद गौर गोपाल प्रभु जी का, जो जिनकी यूट्यूब क्लिप्स बहुत आती हैं, वो उनके स्पिरिचुअल टीचर हैं। मतलब गौर गोपाल प्रभु जी के ये राधानाथ स्वामी जी महाराज। तो राधानाथ स्वामी जी महाराज के एक और डिसाइपल हैं, उनका लेसन था। तो उन्होंने राधानाथ स्वामी जी महाराज को कहा कि भाई मेरे को बड़ी दिक्कत आ रही है भक्ति में, मैं क्या करूँ? तो उन्होंने कहा ऐसा करो, अपना घर बेच के इधर घर ले लो। मुंबई में कोई जगह बताई कि उधर आपका सस्ते में घर आ जाएगा और थोड़ा टेंपल के भी पास में होगे, वहाँ पे भक्ति आराम से कर सकते हो। तो उन्होंने कहा अच्छा अगर फिर भी मेरी प्रॉब्लम ना सॉल्व हो, तो उन्होंने कहा अच्छा तो फिर वहाँ से वहाँ चले जाना, वो और सस्ती जगह है। उन्होंने कहा फिर भी ना हो, उन्होंने कहा वहाँ से वहाँ चले जाना। उन्होंने कहा मैंने मन स्ट्रॉन्ग करके चौथी बार पूछ लिया कि अगर वहाँ पे भी प्रॉब्लम ना सॉल्व हो तब भी मेरे फाइन फाइनेंस मेरे पैसे पूरे ना पड़ रहे हो। तो कहते फिर महाराज ने मेरी तरफ देख के ये कहा, कहते कि शर्म नहीं आती है कि जब तुम भगवान के लिए कृष्णा कॉन्शियसनेस को, कृष्णा भावनामृत को मेंटेन करने के लिए इतना कुछ करने को तैयार हो और करोगे कि एक घर छोड़ के, दूसरा घर छोड़ के, तीसरा घर छोड़ के, तो क्या इतना भी विश्वास नहीं है कि भगवान भी तुम्हारे लिए कुछ करेंगे? कि भगवान ने Bhagavat Gita में इतनी बार बताया है कि मेरे भक्त का कभी, चैप्टर नाइन में आएगा कि अर्जुन अनाउंसमेंट कर दो, घोषणा कर दो, मेरे भक्त का कभी पतन ही नहीं होगा। तो क्या उस बात पे बिल्कुल विश्वास ही नहीं है कि इतनी ज़्यादा क्यूरियोसिटी, इतनी ज़्यादा वो है कि डर लगा रहता है तुमको? तो ये एक रीज़न है कि जिस जो भक्त है वो भगवान से कुछ मांगेगा नहीं और उसको किसी चीज़ का डर भी नहीं होगा, क्योंकि भगवान ने कहा है कि भक्त का पतन नहीं होगा। अब ये अलग बात है कि लोग इसको कैसे इंटरप्रेट करें कि पतन का क्या है। जैसे हमने कहा सरेंडर का क्या मीनिंग है, ऐसे पतन का क्या मीनिंग है। पतन का आप कोई कहे किसी की जॉब चली गई, लो मेरी जॉब चली गई, मैं भगवान को इतने लड्डू चढ़ाता हूँ या इतने पूजा करता हूँ या इतनी माला करता हूँ, तो भगवान ने ये नहीं कहा कि उसकी जॉब नहीं जाएगी, लेकिन क्योंकि अर्जुन के खुद के साथ में बड़े, बल्कि भगवान कृष्ण के बाद तो क्या क्या अर्जुन की रेल बनी थी। अर्जुन Bhagavat Gita सुनाने के बाद भी बीवी बच्चे,
अभिमन्यु अभिमन्यु मर गया था।
बिल्कुल, तो ऐसा नहीं है, दुख दर्द तो आएंगे, लेकिन भगवान ये कह रहे हैं कि भक्ति में आप लगे रहोगे, आपका निर्वाण ज़रूर होगा, ज़रूर होगा। तो ये हमको बहुत इससे मोटिवेशन, इंस्पिरेशन मिलती है। और सच्ची भक्ति क्या है वो हमें समझ में आती है। भक्ति यही नहीं है कि बस माला फेरते रहो या टेम्पल फेरते रहो, ये कॉन्शियसनेस हमारी है। एक्शंस करते वक्त लोग हमको वही देखेंगे, ये दो इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, दोनों वही काम कर रहे हैं, राइट। जैसे राजा जनक का एग्जाम्पल आता है, जैसे खटवांग महाराज का रहता है, जैसे अपना अमरीश महाराज जी का है। तो ये ये महाराज हैं, ये किंग हैं। भागवतम के अंदर देखें महाराजाओं के, जो परीक्षित महाराज को सुनी वो खुद सबके महाराज थे उस टाइम पे, त्रिलोकी के महाराज थे परीक्षित महाराज। जब उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया सात दिन, जैसे ही उनको पता लगा सब कुछ छोड़ के एंड में उन्होंने कहा मैं भगवान की कथा सुनूंगा, क्योंकि उनको उस चीज़ की एडवाइस करी। तो इससे पता लगता है वो कितना वैराग था उनके अंदर उस टाइम। तो ऐसा हमारे अंदर भी होना चाहिए, धीरे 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 अगर आ जाए तो क्या बात है। जी, और कोई चीज़ तात्पर्य में हो तो प्लीज़ बताएं। सेवन एटीन
नेक्स्ट वाला मैं पढ़ता हूँ।
जी प्लीज़।
उन्नीसवां है ना?
नाइनटीन, हाँ जी, उन्नीसवा।
आ, अनेक जन्म जन्मांतर के बाद जिसे सचमुच ज्ञान होता है वह मुझको समस्त कारणों की मतलब समस्त कारणों का कारण जानकर मेरी शरण में आता है।
जी
ऐसे महात्मा अत्यंत दुर्लभ होता है। ऐसा महात्मा अत्यंत दुर्लभ होता है।
जी बिल्कुल। अब यहाँ पे हाँ
मतलब कि कितने जन्म होंगे उसके बाद उसके बाद ज्ञान प्राप्त होगा उसको।
<laughs> हाँ, लेकिन हाँ, लेकिन कहने का ये मतलब है हमारे तो इतने जन्म हो चुके हैं, पता नहीं कितने हो चुके हैं।
अनेक जन्म जन्मांतर।
क्योंकि हम बैठ के Bhagavat Gita पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब है हमने अपने पिछले जन्म में बहुत संचित कर चुके हैं हम। जिस इंसान ने कभी कोई अच्छे काम नहीं किए तो उसको अगर आप Bhagavat Gita देंगे तो उसके आप सुने कैसे गजब गजब से एग्जाम्पल आएंगे, गजब गजब से एक्सक्यूजेस निकल के आएंगे कि क्यों नहीं पढ़ना, और बहुत बहुत गजब से। तो लेकिन जो लोग पढ़ रहे हैं, जिनकी श्रद्धा है, और इसमें कहते हैं कि क्योंकि संस्कृत में लिखी है कि कोई अगर संस्कृत का विद्वान है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको ये समझ में आ जाएगी, ऐसा कहीं पे भी नहीं आएगा। हाँ, लेकिन भक्त को समझ में आएगी। और भक्त कौन है? अभी जैसे ज्ञानी से भक्त, तो अनेक जन्माजन्मांतर के बाद जिसे सचमुच ज्ञान होता है। अब ज्ञान है, जिसको ज्ञान हो गया वो ज्ञानी हो गया, लेकिन वो ज्ञानी क्या करता है? वह मुझको समस्त कारणों का कारण जानकर, वो अपने आप को कारण नहीं मानता कि मैं ही ब्रह्म हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ। नहीं, मैं तो ब्रह्म हूँ ही, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो कारण है इस ब्रह्म का भी, जो 14 चैप्टर में सबसे आखिरी वर्ड आएगा, आखिरी जो श्लोक है उसके अंदर आता है कि ब्रह्म, ब्रह्म जो है, ब्रह्मन जो है, वो मेरा ही आधार है।
मतलब मेरे से ही निकला है, मैं मैं ही हूँ वो। तो वह मुझको समस्त कारणों का कारण जानकर मेरी शरण में आता है। अगेन वही शरण, सरेंडर। ऐसा महात्मा अत्यंत दुर्लभ होता है। तो बात सही है, आप अपने फ्रेंड सर्कल में देखो अगर आज की डेट में कितने लोगों को आपको मालूम है भाई, स्पेशली जैसे सेम इंडस्ट्री के अंदर हैं तो जो आपके शेड्यूल है वही उन लोगों का शेड्यूल होगा। तो कितने लोग आप जानते हो ऐसे जो कि Bhagavat Gita पढ़ रहे हो? Bhagavat Gita को छोड़ दीजिए, कौन को वो कितने लोग आध्यात्मिक, अरे बोल, वो आध्यात्मिक जगत की बात कर रहे हैं या अपने आध्यात्म में आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं? मेरे ख्याल से अगर आप लिस्ट निकालोगे तो शायद ही कोई हो। है कोई? मेरे तो
मेरे पास तो कोई भी नहीं।
जी, अगर आप सोचें तो इसमें हम लोगों को क्या करना चाहिए? हम लोग भक्त हैं तो हम चाहें तो ऐसा कर सकते हैं कि भाई ये समय है तो अगर वो पढ़ें तो बहुत अच्छी बात है। जैसे हम इनवाइट करते हैं, है ना? जैसे ऋषि हैं, ऋषि आपकी जान पहचान में कोई है आपके फ्रेंड जो कि ऐसा ज़रूरी नहीं Bhagavat Gita माने कोई क्रिश्चियन फ्रेंड हो, कोई मुस्लिम फ्रेंड हो, वो कहे भाई ये बहुत अच्छा समय है, अपनी हमको बाइबल पढ़नी चाहिए, अपनी हमको वो पढ़ना चाहिए, कुरान पढ़नी चाहिए।
अ, मेरे साथ हैं जी जी ऐसे नहीं है एक दो फ्रेंड्स हैं। इनफैक्ट मेरा ही एक फ्रेंड है जिसने पहले महाभारत नहीं देखी थी बट वो मुझसे बात करते करते उसको मतलब आ गया मैंने उसको जस्ट सजेस्ट किया था कि हाँ देख बहुत इंटरेस्टिंग है मजा आएँगे। तो उसका ही मुझे ही नहीं पता था उसने खुद डाउनलोड करके हम तो फिर भी डीडी पे देख रहे थे खुद डाउनलोड करके अपने घर वालों के साथ और उसका एक हफ्ते बाद मुझे मैसेज आ रहा है कि मैं ये अ, इस वाले एपिसोड पे पहुँच गया हूँ और एकदम मतलब श्री कृष्ण जी का तो क्या करेक्टर है एकदम मस्त।
वेरी नाइस। जी जी जी।
और भी मतलब एक से एक तो ऐसा नहीं है अगर कोई देखे तो उसको डेफिनेटली इंटरेस्ट आता है लेकिन वही है स्टार्टिंग नहीं मिलती।
जी। हाँ जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा आपने बताया, तो आप उनको बुलाएं ना यहाँ पे।
अच्छा इसके लिए गीता के लिए जीजा जी।
जी जी।
अच्छा मैं बात करता हूँ उससे हालाँकि मुझे लगता <laughs> नहीं कि वो अ, क्या कहते हैं फेस में इंटरेस्टेड होगा क्योंकि वो ऑलरेडी काफी बिजी रहता है। <laughs> तो मैं पूछूँगा लेकिन मैं डेफिनेटली उससे पूछूँगा जरूर।
जी चलिए।
जी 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 हाँ जी।
जी पूछना चाहिए क्योंकि दो दो चीजें होती हैं। एक कि हम ऐसी एसोसिएशन में जाएँ जो कि अध्यात्म के अंदर तरक्की करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो। दूसरा, अगर हम ऐसी एसोसिएशन में नहीं जाते तो हम खुद लीड लें और हम ऐसी एसोसिएशन डेवलप करें।
जो हमारे आस
यार मैं यार मैं मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि हम अभी इतने आगे आ चुके हैं तो मुझे कोई लगता नहीं कि आप किसी को लेके आओगे तो वो उसको कुछ ना समझ में आएगा, क्योंकि पहले बहुत सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं तो वो रिलेट करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा।
हाँ जी। जी जी।
सर सही कह रहे हो, अधूरा कहाँ ज्ञान लेके जाएगा जिसने पहले चैप्टर से अर्जुन के दुख नहीं सुने ना।
यार पहले आत्मा के बारे में इसलिए
मैंने इसलिए कैरी कर लिया क्योंकि मैंने ये भैया मैंने पहले पढ़ रखी थी, मैंने पहले सुन रखी थी, सब कुछ कर रखा था, इसलिए मैंने कैरी अप कर
जी।
इतना पीछे निकल चुका है ना, इतना पीछे निकल चुका है अभी तो मेरे ख्याल से पॉसिबल नहीं कि हम किसी को इनवाइट कर सकें इसमें।
लिया।
हाँ ये कि अब अ- अगर ये खत्म होती है और फिर से शुरू करनी है then it's different case.
नहीं। जी, ये भी आइडिया बहुत अच्छा है कि हम फिर से
जिसने जिसने थर्ड चैप्टर नहीं करा वो तो थर्ड चैप्टर तक मैक्सिमम ज्वाइन कर सकता है, जिसने थर्ड चैप्टर नहीं पढ़ा वो उसके ज्वाइन करने का भैया कोई फायदा नहीं, सीरियसली बता रहा हूँ।
हम्म। हाँ। नहीं, मैं मैं
थर्ड चैप्टर में वो जो सीक्वेंस बता रखी थी, शरीर, शरीर से ऊपर इंद्रिया, इंद्रिया से ऊपर मन, मन से ऊपर बुद्धि, बुद्धि से ऊपर आत्मा, आत्मा से ऊपर परमात्मा, वो जो चीजें थी और वो जो कर्म फल आने वाला जो योगी सर का फेवरेट श्लोक है, कर्म तुम्हारे वश में नहीं बट फल तुम्हारे वश में नहीं, वो जो चीजें है भैया वो निकल चुकी है।
बिल्कुल।
वो जो
जी।
ठीक है कुछ तो गेन करेगा मैं जानता हूँ, बट वो अधूरा ज्ञान भैया मजा नहीं देगा। शुरू करवाना किसी को तो First chapter, second chapter, maximum third chapter से शुरू करो भैया, फोर्थ चैप्टर के बाद किसी का आना बनता नहीं।
हम्म। हम्म, हम्म। नहीं, मैं, अम, आपकी बात बिल्कुल सही है कि अगर कोई फर्स्ट चैप्टर से आए तो बहुत, जैसे आपने कहा, मज़ा आएगा, उसे अच्छा लगेगा या संपूर्ण उसको ज्ञान मिलेगा। लेकिन सिर्फ इसलिए क्योंकि हम आगे निकल चुके हैं, हम किसी को छोड़ दें, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। हाँ, हम ये कर सकते हैं, अगर कोई आए और वाकई उसे आनंद आ रहा है और बीच-बीच में हम रिकैप कर सकते हैं, या आप अगर अ, मेरे को बताओ तो जैसे वीकेंड्स के ऊपर एक दो घंटे लगा के पिछले सारे चैप्टर कवर कर दें, या दो चार पाँच सिटिंग्स के अंदर वो सारे चैप्टर्स की जो,
मैं अपनी माँ की कैसे करूँ, मेरी मम्मी फोर पॉइंट ट्वेंटी से आई थी, उन्होंने सेकंड चैप्टर जो पूरी समरी है गीता की वो मिस कर दी।
तो वो तो आप
उन्होंने पूरा पूरा थर्ड चैप्टर कर्म योग सबसे कोर मैं कह रहा हूँ उससे अच्छा था कोई चैप्टर, वहाँ तो आनंद आ गया था, वही मिस कर दिया था।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। नहीं तो
ठीक है मम्मी को, क्योंकि मम्मी ने पहले चीजें कर रखी है, एक्सपीरियंस है, तो इस हिसाब से मम्मी कर पा रही है, बट वो जो चीज अभी जो रिवीजन हुई है ना उसमें मजा आ गया।
हाँ। हाँ। हाँ, नहीं ये तो है कि भाई जो आप एक एक वर्स करेंगे और जो रिवाइज करेंगे वो उसके कंपैरिजन में क्वालिटी में नहीं होगा। लेकिन ये है कि जैसे आपने कहा अधूरा ज्ञान, लेकिन अगर वो नहीं आएगा तो अधूरा भी नहीं मिल पाएगा। तो लेकिन हाँ, जैसे आपने माता जी के लिए बताया तो हम उसको कवर कर सकते हैं। जैसे Chapter 7 के बाद में हम जब Chapter 8 शुरू करेंगे तो हम चाहें तो ऐसा कर सकते हैं कि पीछे का जो है वो सारा रिवाइज कर सकते हैं, क्योंकि माइंडेड आइडिया ये नहीं है कि सब फिनिश हो, आइडिया ये है कि हम इतने अच्छे से समझें कि अपने जीवन में भी उतार पाएँ और किसी और के जीवन में भी अगर फ़र्क पड़ पाए तो और भी गजब बात है।
लेकिन चलें, ये आइडिया है या जा,
मैं अभी मैं अभी घर जाऊँगा, मम्मी को पहले के चार चैप्टर अपनी सिस्टर को भी मैं मैं करा दूँगा, पक्का मैं करा दूँगा।
बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल।
जब कंपनी छुट्टी देगी ना दो तीन महीने के लिए घर भागो, तो उससे मैं करा दूँगा भैया।
हाँ जी। जी जी जी, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है और होना चाहिए यार दोस्तों के अंदर भी जहाँ पे भी मिलें। श्वेताश्वतर उपनिषद के में और एक वर्स है जो यहाँ पे बता रखा है। ऐसे देखें उपनिषदों के काफ़ी हैं जो यहाँ पर रेफरेंसेस आते हैं। यहाँ पे छंदोग्य उपनिषद है, उसका रेफरेंस दिया हुआ है। तो प्रभुपाद जी ने अच्छी छानबीन करके तात्पर्य अपने लिखे हैं। तो इसके अंदर से कोई और चीज़ हो तो बताएँ। छंदों में कहते हैं ये चंद्रोग्य, ओके, भागवतम का भी है।
चलता अगला डेमी गॉड्स वाला है, अगला देवी देवता वाला उसको थोड़ा।
हाँ जी बिल्कुल।
ये जो अगले वाले में ना, ये अगले वाले में ना आप किसी कोई भी, अब जैसे सपोज कोई भी आता है, आप ये वाला वर्स बोलोगे ना, 99% लोग कहेंगे यार सब गलत है ये।
हाँ। <laughs>
कोई इसको मानेगा
पहले पहले चला जाएगा।
हाँ
वो जो फोर्थ पॉइंट,
हाँ, वो कहेगा मैं तो गीता गीता मैं मैं पढ़ूँगा ही नहीं गीता, कहेगा ये चीज, चीज गलत है।
जी जी जी।
वो जो से, वो जो सेकंड चैप्टर वाले श्लोक थे, थर्ड चैप्टर वाले श्लोक, वो फोर्थ चैप्टर का जो पहला श्लोक था कि मैंने सूर्य को दिया, विवास्वत को दिया, इसको दिया, उसको दिया, भैया वो चीज है वो निकल चुकी है, वो गोल्डन वर्ड भैया निकल चुके हैं, सच बता रहा हूँ।
हाँ। जी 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 जी।
अब अब कंटिन्यूएशन चल रही है, भक्ति की तरफ जा रहे हैं, बट वो बेस भैया निकल चुके हैं।
जी बिल्कुल, ये भी आप सही कह रहे हैं। तो चलिए हम आगे कंटिन्यू करते हैं। अच्छा नहीं, हम बीसवें पे हैं जी। तो अब 20 से 25 ये जो छः वर्सेस हैं, ये हैं जो आपने देख लिए, ये डेमीगॉड के और इम्पर्सनलिज्म जो हम कहते हैं, जो लोग ये मानते हैं कि भगवान, मतलब अद्वैत के हिसाब से जो ये लो-, लोग ये मानते हैं कि भगवान अलग से कुछ नहीं है, हम ही हैं जो हैं, तो उनके लिए तो कहते हैं जिनकी बुद्धि भौतिक इच्छाओं द्वारा मारी गई है वे देवताओं की शरण में जाते हैं और वे अपने अपने स्वभाव के अनुसार पूजा विशेष विधि विधानों का पालन करते हैं। अभी जैसे हमने देख ही लिया, इसमें लिखा
पापा को कितना, मेरे पापा को कितना बुरा लगेगा, वो बचपन से लेके अब तक माता की पूजा कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, भैया लोगों की कितनी ईगो हर्ट होगी।
जी हाँ
कैसे अगर सीधा श्लोक से शुरू करोगे कैसे कोई मान जाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल।
जब आप फर्स्ट श्लोक से शुरू करोगे, फर्स्ट चैप्टर शुरू करोगे, तब बंदे का बेस प्यार बनेगा कृष्ण के साथ, तब जाके बनेगा।
हाँ नहीं नहीं। जी।
यहाँ से अगर आपने किसी को पढ़ाया, आप सच बताना कोई बंदा वापस नहीं आने वाला भैया।
<laughs>
सब अज्ञान में भैया, सब अज्ञान में घुसे हैं। कोई भैरव बाबा को मांग रहा है, कोई दारू चढ़ाने जा रहा है, रोज कोई ब्लैक लेबल चला रहा है, कोई रेड लेबल चला रहा है, बस कोई कोई भैया पैसे मांग रहा है, कोई कुछ मांग रहा है, भैया सबके बेस ही गलत है हमारे देश।
बिल्कुल। जी जी। हाँ जी, ये बिल्कुल सही बात है। और ये अब दुख की बात है, जब हमारे यहाँ पे पहले किसी को वो शिक्षा के लिए भेजते थे तो वो बेसिकली वेदों के ज्ञान के लिए शिक्षा करवाते थे। लेकिन अब तो खैर जिससे पैसे मिल जाए, जो इंजीनियरिंग डॉक्टरेट अच्छी चल रही हो मार्केट में, उसी से ही कराते हैं। तो खैर ये तो
भैया मैं मैं किसी अपने बंदे को बुला लूँगा ना, मेरा एक दोस्त है जो आना चाहता है बट वो माता को बहुत मानता है। वो ये श्लोक सुनते ही ना भैया उसी टाइम सबसे पहले तो आपको गाली देगा।
अच्छा।
अगर आप गाली खाने के लिए रेडी हो तब मैं बुलाता हूँ। तो भैया बंदे का बेस बनाना पड़ता है, जिसका आप बेस बना रहे हो फर्स्ट चैप्टर या सेकंड चैप्टर से बेस बनाओ तब आगे चलते हैं।
हाँ। हाँ। जी।
दोबारा ग्रुप बनेगा भैया, एक बार दोबारा कर लेंगे यार, जितनी बारी रिवीजन हो उतनी बारी अच्छा होगा।
अच्छा चलें ठीक है, आप भी सही कह रहे हैं। तो इसमें आपने बिल्कुल सही कहा कि अपने-अपने स्वभाव के हिसाब से, और ये हम देख सकते हैं जिसका जहाँ से स्वभाव है वो वहीं जाता है, इसलिए किसी को मना करने की भी कोई ज़रूरत नहीं होती है। जैसे किसी का भगवान राम की तरफ है, किसी का भगवान कृष्ण की तरफ है, कोई शिव जी की तरफ है, तो किसी को ऐसे मना करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, बस ये है कि ग्रंथ ज़रूर पढ़ना चाहिए, वो जो भी भगवान हैं उनके भगवान के ग्रंथ पढ़ना चाहिए। तो तात्पर्य में वही चीज़ बताई है, उसी को आगे और किया है, और आगे आने वाले वर्सेस के अंदर भी यही चीज़ बार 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 बताएंगे कि जो भगवान को ना जाके, इसलिए हमने बात करी कि ये जो ज्ञान है इसमें, ये भगवत का ज्ञान है, भगवान का ज्ञान है इसके अंदर। तो जो ट्वेंटी फोर्थ वर्स रहेगा वो इम्पर्सनलिज्म के बारे में, अदरवाइज अगले चार वर्सेस इसी के ऊपर रहेंगे। तो अगर हम ट्वेंटी वन पढ़ें,
या देखो जो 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 उस, जो ने अगला जो बोला है कि मैं प्रत्येक जीव के हृदय में परमात्मा स्वरूप स्थित हूँ।
हाँ बिल्कुल,
जैसे कि कोई किसी देवता की पूजा करने की इच्छा करता है, मैं उसकी श्रद्धा को स्थिर करता हूँ जिससे वह उसी विशेष देवता की भक्ति कर सके।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी,
अब देखो ना, अब ये मतलब कहने का मतलब ये ये सब सीक्वेंस से आ रहे हैं। अब ये बोलो कि खाली एक श्लोक लेके आप आ जाओ और बोल दो कि यार ये चीज गीता में ऐसी लिखी हुई है, भाई उसके चार श्लोक पहले पढ़ो, चार श्लोक बाद भी तो, तो आ, आप देखो ना क्या है।
हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल सही,
तो सीक्वेंस तो ये बनती है कि देवी देवता के पास खुद की पावर भी नहीं है, उनको भी पावर मैं ही दे रहा हूँ ताकि उनकी उनको भी सब कुछ मैं ही दे रहा हूँ। देवी देवता के जो काम उनके देवी देवता के काम हो रहे हैं वो भी मेरे थ्रू ही हो रहे हैं।
बिल्कुल जी। यह बल्कि हमने पढ़ा भी कि सूरज की रोशनी में हूँ, तो ये बिल्कुल सही बात है कि और सारे देवी देवताओं को आप देखें हमारे ग्रंथ भरे हुए हैं, जितने पुराण आप उठा लें, सारे के सारे जो हैं देवी देवता वो भगवान के पास ही जाते हैं। इंद्रदेव जो लीडर हैं वो तो भागे भागे फिरते हैं बेचारे, जैसे ही कोई पूजा कठिन करने लगता है यहाँ पे धरती के ऊपर, क्योंकि ऐसा रूल होता था पहले टाइम पे कि जिसने सौ अश्वमेघ यज्ञ कर लिए या ऐसा कुछ तप कर लिया जो कि सौ अश्वमेघ यज्ञ के बराबर है, तो उस इंसान को इंद्र का पथ मिल जाएगा। ये सिंपल है।
तो और ऐसे कई बार एग्ज़ाम्पल आए हैं, बल कई बार तो दानवों ने भगाया है देवताओं को स्वर्ग से, लेकिन कई बार जैसे एक राजा निमि हुए थे, वो राजा निमि को इंद्र बनना पड़ा, तो फिर इंद्र को जाना पड़ा वहाँ से, भागना पड़ा। लेकिन फिर वो जो राजा निमि थे वो जब बन गए तो फिर उन्होंने भी कुछ गलत काम किया तो फिर वो फिर गिर गए। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं। और आपने बिल्कुल सही कहा कि देवता जो हैं, देवी देवता सारे भगवान से ही, मतलब भगवान ने दे रखी है उनको पावर्स कि आप अपना अपना कार्य करो। आप पानी का डिपार्टमेंट संभाल लो, आप हवा का संभाल लो, आप अपना अग्नि का संभाल लो। अग्नि के बारे में बहुत अच्छे से बताया है स्कंद पुराण में कि अग्नि जैसे जो कार्तिकेय जी हैं वो भी अग्नि ने कैसे उनकी उत्पत्ति के लिए भगवान से ऊर्जा ली और कार्तिकेय जी को जन्म देने के लिए, क्योंकि कार्तिकेय जी को किसी को मारना था। तो बिल्कुल ये एग्जाम्पल्स बार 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 आते हैं। लेकिन अगेन इसमें कहीं पे भी ये नहीं है कि देवी देवताओं की कोई आप निंदा करो, लेकिन हाँ कहने का मतलब ये है कि वो बेचारा जो कोई इंसान अगर देवी देवता की पूजा करता है तो हमें मालूम है, हम खुद ही कह रहे हैं कि वो किसी इच्छा से कर रहा है कि भाई कुछ चाहिए उसको, इसलिए देवी देवताओं की पूजा कर रहा है, तो फिर वो गलत ही है, क्योंकि जो भी इच्छा है वो इच्छा भौतिक ही है, वो आध्यात्मिक इच्छा तो है नहीं आपकी। तो इस वजह से उस इंसान को मूर्ख बता रखा है। या फिर जो एग्जाम्पल बाद में आएगा कि भाई पेड़ के अंदर अगर पानी डालना है तो वो इंसान मूर्ख है जो फूल के अंदर पानी डाल रहा है, पत्ती के अंदर पानी डाल रहा है, या ब्रांचेस जो हैं उसके अंदर पानी डाल रहा है। पानी तो आपको जड़ों में डालना चाहिए, तो जो जड़ है वो भगवान है। तो भगवान अगर प्रसन्न है, भगवान की भक्ति कर रहे हो तो बाकी तो ऑटोमेटिकली प्रसन्न हो जाएँगे। जैसे कि प्रिंसिपल को स्कूल में मना लिया आपने तो बाकी टीचर तो प्रिंसिपल की बातें ही सुनेंगे। तो बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है। तो हाँ, लेकिन एक और जी चीज़ जो भगवान पहले कह चुके हैं कि मैं वैसे ही रेसिप्रोकेट करता हूँ जो मेरे साथ जैसा होता है, कि आप कम पूजा करोगे तो कम, ज़्यादा करोगे ज़्यादा, आप सब कुछ अर्पित कर दोगे तो सब कुछ, कम अर्पित करोगे तो कम, क्योंकि उसका रूल बेस्ड है। तो जो भगवान की पूजा करेगा तो वो भगवान की, वो अगर कोई देवी देवता की पूजा करना चाहता है तो उसी में श्रद्धा चाहता है तो मैं उसमें श्रद्धा कर देता हूँ, नो प्रॉब्लम। आपको उसके अंदर करना है उसके अंदर करो। और अगर सोचा जाए तो सही भी है। वो प्रिंसिपल कैसा होगा कि अगर किसी बच्चे की मैथ्स के टीचर के अंदर श्रद्धा है कि मैथ्स का टीचर बहुत अच्छा है, तो प्रिंसिपल आके क्या बोलेगा? प्रिंसिपल आके ये तो नहीं बोलेगा कि पागल हो तुम, मैथ्स के टीचर कौन है, वो तो मेरे बिना कुछ है ही नहीं। नहीं, वो क्या कहेगा? वो यही कहेगा, हाँ भाई आप बहुत अच्छे कह रहे हो, वो मैथ्स के टीचर हमारे बहुत अच्छे हैं और सही बात है, वो मैथ्स के टीचर से आप लो, बिल्कुल हेल्प लो, वो बहुत अच्छे, राइट। कोई भी अच्छा प्रिंसिपल होगा वो यही कहेगा, यानी वो जो स्टूडेंट है उसकी श्रद्धा उस टीचर में बढ़ाएगा जिसके अंदर उसकी श्रद्धा है। तो उसी चीज़ को यहाँ पे भगवान ने कह रखा है। लेकिन हाँ, और एक रोगी का सूर्यदेव, और इसमें अलग-अलग उदाहरण के रूप में एनालॉजीज के हिसाब से दे रखा है। तो हम कौन सा कर रहे हैं? 21 जी। तो जैसे अक्सर सूर्य भगवान की लोग पूजा करते हैं कि हेल्थ अच्छी मिले, या सरस्वती माता जी की पूजा करते हैं कि एजुकेशन मिले, या उमा अपनी पार्वती जी की काफ़ी या शिव जी की काफ़ी पूजा करते हैं लोग की अच्छी बीवी मिले। तो उस वो सारी जो चीज़ें हैं, वो जो सारी पावर्स हैं, वो भगवान से ही मिल रही हैं। तो ये सारी अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग की ज़रूरत नहीं है, एक भगवान की ही पूजा कर सकते हो आप। लेकिन कहीं पे भी ये नहीं करना कि देवी देवताओं का अनादर करना नहीं हो, या ऐसे लोगों को हम जाके ये बोलें कि पागल हो तुम, कि देवी देवताओं की पूजा कर रहे हो, ऐसा कहीं पे भी नहीं करना, क्योंकि फिर वो हमारा अपराध है, फिर हम समझे नहीं कि भगवान क्या कहना चाह रहे हैं, राइट। ये हमारी समझ के लिए है कि भगवान ये कह रहे हैं कि मेरी पूजा करो, लेकिन ये कहीं नहीं कह रहे कि भाई कोई और पूजा कर रहा है तो उसका मन विचलित कर दो, नहीं, वो कर रहा है तो बहुत अच्छा कर रहा है। जैसे मैं कहता हूँ, मेरे को कोई कहता है, जैसे ऋषि से बात हुई तो मैं कहता ऋषि आप अगर शिव जी की पूजा करते हो तो शिव जी के बारे में पढ़ो आप, शिव जी क्या कहते हैं, शिव जी क्या कहते हैं कि उनके भक्तों को क्या करना चाहिए वो पढ़ो, शिव जी के भक्तों की स्टोरीज पढ़ो, तो शिव जी के अंदर श्रद्धा बढ़ाओ। फिर शिव जी क्या कहते हैं वो जब निकल के आएगा फिर वो आगे की एक बात है। और कोई चीज़ तात्पर्य में हो तो बताएं, अदरवाइज हम 22 पे चलें।
आगे चलते हैं आगे।
जी, तो ये 722 कि ऐसी श्रद्धा से समावित वह देवता विशेष की पूजा करने वाला यत्र यत्न करता है और अपनी इच्छा की पूर्ति करता है, किंतु वास्तविकता तो यह है कि वे सारे लाभ केवल मेरे द्वारा प्रदत्त हैं। मतलब कि एक तरीके से मैं ही सेंशन करता हूँ, चाहे आप किसी को भी कर लो, और फिर हार्ड वर्क भी बहुत है। तो अगेन उसी चीज़ को दोबारा से बताया हुआ है। एक प्योर डिवोटी कैसा होता है, वो कभी भी भौतिक संसार की कोई चीज़ नहीं मांगेगा, कोई भी चीज़। आप पूछो कि भाई मंदिर में जाते हो क्या मांगते हो, लाइन लगी होती है, कभी सर्वे किया जाए तो पता लगे कि लोग पूजा ही क्यों करते हैं। तो गजब गजब चीज़ें निकल के आती हैं वहाँ से कि भगवान पूजा करते क्यों। तो अब यहाँ ये ट्वेंटी सेकेंड एक वर्ष और अगला रहेगा जो बिल्कुल ऐसा ही है। अल्प बुद्धि वाले व्यक्ति देवताओं की पूजा करते हैं और उन्हें प्राप्त होने वाले फल सीमित तथा क्षणिक, सीमित लिमिटेड, क्षणिक कुछ समय के लिए। और ये बिल्कुल सही बात है।
पर्सनल मैंने लाइफ में देखा है, बहुत सारे लोगों को जो कि किसी एक देवी देवता की पूजा करते थे, चाहे हनुमान जी हों, शिव जी हों, माता रानी हो, और फिर आप देखोगे दो साल के बाद में या कुछ समय के बाद में उन्होंने चेंज कर लिए। तो मैंने पूछा जी मतलब लास्ट टाइम बात हुई थी आप उनकी पूजा करते थे? कहते हैं हाँ वो समय दूसरा था ना, तब मैं स्टूडेंट था, अब मेरी शादी हो गई है तो अब मेरे को मतलब जॉब वगैरह का वो है। गजब मतलब आपकी, तो ये ऐसा लगता है कि लेन देन व्यापार चल रहा है। तो मैं कहा नहीं, आई मीन बात तो आपकी सही है।
फीलिंग।
<laughs> जी।
अगर मुझे ये देगा तो मैं सौ रुपये चढ़ाऊँगा, अगर मुझे कम देगा तो मैं सवा रुपये चढ़ाऊँगा।
बिल्कुल, इसमें विपश्यना के अंदर बहुत अच्छी चीज़ वो कहते हैं, वो कहते हैं कि हम कहते हैं अक्सर जाके, और सही बात है, मेरे को याद है हम, क्योंकि मैं जहाँ गांधीनगर में दिल्ली में रहते हैं हम, वहाँ पे हनुमान जी का मंदिर है, हनुमान मंदिर गली, गली का नाम ही है हनुमान मंदिर गली। तो हनुमान जी का जो मंदिर है वहाँ पे अच्छा समय बिताया। तो कितने लोग वहाँ पे स्पेशली ट्यूसडे को आते थे और अक्सर क्या करते थे कि भगवान मैं इतने का प्रसाद, जैसे ट्यूसडे के दिन होते हैं जो कि बूंदी की रेहड़ियाँ लगती हैं, राइट, बाकी दिन नहीं लगती रेहड़ियाँ। तो ड्यूरिंग द वीक लोग आकर ये कहते हैं कि भगवान मेरा ये काम हो जाए तो मैं जो भी सवा रुपये का या जितने का भी प्रसाद चढ़ता होगा, मुझे मालूम नहीं आजकल कितने का चढ़ रहा है प्रसाद, लेकिन लोग ऐसा कहते थे कि ये काम हो जाए तो मैं इतने का चढ़ाऊंगा। <laughs> तो विपश्यना वाले गुरु जी जो हैं वो कहते कि मतलब भगवान से हम डील कर रहे हैं और उसमें भी हम कह रहे हैं पहले मेरा काम कर दो फिर चढ़ाऊंगा। मतलब सवा रुपए का भी विश्वास हमें भगवान पे है नहीं, या जो भी देवी देवता हैं कि वो पहले काम कर दो मेरा और फिर मैं चढ़ाऊंगा आपका। ठीक, यहाँ Bhagavat Gita में भगवान क्या कहते हैं, पत्रम पुष्पम फलम तोयम, कि कोई मेरे को कोई पत्ता चढ़ा दे, कोई फूल चढ़ा दे, पानी चढ़ा दे, कुछ चढ़ा दे, लेकिन भक्ति भाव से। तो क्या चढ़ा रहा है वो मेन नहीं है, जो उसके पीछे की भक्ति है वो मेन है। लेकिन ऑब्वियसली हम लोग, हम लोगों की अपनी इच्छाएं, अपनी डिज़ायर्स इतनी हैं कि हमको बस कोई ये बता दे, थोड़ा सा हिंट मिल जाए कि वहाँ वाले बाबा बस वहाँ चढ़ा दो आप कुछ, तो और कितना होता है, कितनी बार हम लोग ये सुनते हैं। और जो लोग हिंदुस्तान में हैं उनको ज़्यादा मालूम है कि भाई कितने कितने आते हैं, आप ये कर लो वो कर लो तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो वो सारी डीलिंग्स हैं, वो सारी की सारी डीलिंग्स हैं। तो ये सब, ये जो अभी तक पिछले चार गए थे वर्सेस, ये सारे देवी देवता के ऊपर है। कुछ अगर तात्पर्य में हो तो बताएं प्लीज़, अदरवाइज़ वही कंसेप्ट को आगे थोड़ा और समझाने की कोशिश है। अगेन इसके अंदर कोई भी इंसल्ट नहीं है किसी की भी, लेकिन एक और चीज़ इसमें आती है जो यहाँ पे मेंशन है, लेकिन भागवतम में बहुत अच्छे से समझाई गई है कि भगवान जो हैं वो ऐसे कहते हैं, जो ब्राह्मण हैं वो मेरे सर से निकले हैं, जो क्षत्रिय हैं वो मेरे हाथों से निकले हैं, जो वैश्य वैश्य हैं वो मेरे कमर से निकले हैं और जो शूद्र हैं वो मेरी टांगों से निकले हैं। तो ये कहने का एक तरीका है और वहाँ पे और उसके आगे पीछे की बहुत सारी चीज़ें समझा रखी हैं। ये सुन के या पढ़ के कोई ये हिसाब कभी भी ना लगाए कि इसका मतलब ये है कि ब्राह्मण शूद्र से ज़्यादा अच्छे हैं, ऐसा नहीं है। कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि भाई ब्राह्मण को तरक्की जल्दी हो जाएगी, शूद्र को लेट होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ब्राह्मण जो अपना काम कर रहा है उसकी वजह से वो ब्राह्मण है, शूद्र जो अपना काम कर रहा है उसकी वजह से वो शूद्र कहलाता है, राइट। ब्राह्मण अगर अपना काम अच्छे से नहीं करता तो वो कहीं नहीं जाएगा। शूद्र अगर अपना काम अच्छे से करता है और भक्ति से करता है तो वो उस ब्राह्मण से ज़्यादा अच्छा है। और ऐसा ज़रूर आएगा कि कोई भी श्रेणी का हो लेकिन वो अपने काम को अच्छे से करता है तो वो उस ब्राह्मण से भी अच्छा है जो कि नष्ट है या भ्रष्ट है। तो इसमें कभी भी कोई ये ना माने, मतलब हमारे ग्रंथों के हिसाब से कि कोई ब्राह्मण, क्योंकि स्पेशली अगर हम खुद ब्राह्मण के उससे आते हैं तो ब्राह्मण लोग अक्सर काफ़ी वो लेते हैं। जैसे मुझे याद है कि ऑब्वियसली बचपन में मैं बड़ी शरारती करता हूँगा, बच्चे करते हैं, तो क्या चीज़ के बारे में मालूम नहीं, लेकिन मेरे को याद है कि मेरी मदर मेरे को बहुत कहती थी, और मम्मी जी अभी हैं क्या नहीं हैं, मम्मी जी अभी हैं, तो मेरे को मालूम मम्मी जी कहती थी कि ब्राह्मण के ख़ानदान में पैदा हुए हो तो उसका मतलब महत्व समझो, ऐसे करके। तो मुझे कुछ नहीं समझ में आता था, लेकिन बाद में समझ में आया कि उसका क्या मतलब है। लेकिन उसका कहने का ये कभी भी मतलब नहीं होता था उस बात का कि भाई कि आप शूद्रों से या किसी और से आप अच्छे हो। तो अगेन जैसे देवी देवताओं की बात हुई कि इसमें कभी भी कोई इंफीरियर कॉम्प्लेक्स कभी नहीं आएगा। जैसे हमने कहा, जैसे अभी पूछा कि भाई कोई ऐसा अध्यात्म नहीं पढ़ता होगा, तो पढ़ना चाहिए, लेकिन क्योंकि हम पढ़ रहे हैं कोई और नहीं पढ़ रहा, इसलिए हम उनसे अच्छे हैं, अगर ये भाव हमारे अंदर आता है तो इसका मतलब अध्यात्म से हमको नुकसान ही हुआ है, फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि हम गिर गए, हम दूसरों से अपने आप को अच्छा समझने लगे और अध्यात्म को रीज़न बनाकर अच्छा समझने लग गए, तो इससे तो और क्या हो सकता है। कोई मटेरियल लेवल पे अगर अच्छा अपने आप को कंपेयर करके अच्छा समझे तो एक बार को उसके पास में ये होप है, ये आशा कर सकता है वो इंसान की अगर वो अध्यात्म में लगेगा तो उसका उद्धार हो जाए। लेकिन हम अध्यात्म को लेकर अगर अपने आप को अच्छा और इंफीरियर या सुपीरियर समझने लगे तो इसका मतलब तो हमारे लिए कोई आशा भी नहीं है। तो कभी भी ऐसे कंपैरिजन की हमको ज़रूरत नहीं है। ये 723 के अंदर एक चीज़ है। तो हम अगर अगले पे चलें और बेशक हम हाँ हम चौबीस पच्चीस और कर लेते हैं, क्योंकि फिर छब्बीस से अलग चीज़ शुरू होगी, तो वो हम कल कर सकते हैं। अगर हम चौबीस करें जी, बुद्धिहीन मनुष्य मुझको ठीक से ना जानने के कारण सोचते हैं कि मैं कि मैं भगवान कृष्ण पहले निराकार था और अब मैंने इस स्वरूप को धारण किया है। वह अपने अल्प ज्ञान के कारण मेरी अविनाशी तथा सर्वोच्च प्रकृति को नहीं जान पाते। तो ये शून्यवादियों के लिए है, जो ये कहें कि सब कुछ शून्य है, या अगर कोई अद्वैत फिलॉसफी में ऐसा कहे कि निराकार से साकार निकल कर आया है, कि पहले निराकार थे भगवान और फिर उसमें से उन्होंने स्वरूप निकाला है, कि पहले ब्रह्म ज्योति थी, भगवान क्या है, जैसे अपने कुमारी ब्रह्म कुमारी, वो भी यही मानते हैं कि ज्योति थी पहले और वो ब्रह्म ज्योति से भगवान निकले हैं, ऐसे करके। तो भगवान यहाँ पे कह रहे हैं कि जो ऐसे लोग हैं उनको आप अल्प ज्ञानी मानो, बुद्धिहीन मानो, उनको सही से समझ में बात आई नहीं है, वो मेरी बात को सही से समझ नहीं पाए हैं। तो इससे क्लियर और क्या कहा जा सकता है, लेकिन ये यहाँ पर 24 के अंदर समझाया गया है कि भगवान ही है। और अगर हम पीछे के लें या हम एक और कर लें, बेशक 25 भी कर लें, जैसे अगर हम अभी देखें 24 के अंदर बता रहे हैं कि भगवान जो है वही सबसे ऊपर हैं, 25 में बताएंगे कि भगवान का कोई जन्म नहीं होता। अगर हम देखें 25वां कि मैं जैसे कई बार लोग ऐसा कहते हैं कि भगवान जो हैं वो अब कृष्ण भगवान ने तो जन्म लिया और फिर वो मर गए। जैसे I think ऋषि ने ही कहा था ऐसा कि भगवान कृष्ण ने तो हमारे सामने जन्म लिया, हमारे सामने ही मर गए, या मतलब हमें मालूम है, या मतलब हमें मालूम है।
नहीं, हाँ नहीं, ये वो आपने ये पूछा था ना कि अ, शिव जी हमारे बुजुर्ग क्यों कहते हैं कि वो आदि और अंत है, नहीं है उनका। तो मैंने कहा था कि इसलिए कहा जाता है क्योंकि जैसे श्री कृष्ण आए या श्री राम आए, तो ये जितने भगवान आए इनका हमें पता है कि कहाँ इनका जन्म हुआ था, कैसे हुआ था। शिव जी का हमें नहीं पता, इसलिए हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं वो कहते हैं, क्या कहते हैं कि उनका ना कोई आदि है ना कोई अंत है। बड़े बुजुर्ग क्या मतलब अ, हर कोई ही ये कहता है।
जी ऋषि, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। हमारे शास्त्रों में ऐसा है ऋषि, मैंने शायद गोलोक चार्ट शेयर किया था, मैं दोबारा शेयर करूंगा। गोलोक चार्ट के अंदर भगवान जो शिव हैं वो महाविष्णु से किस तरीके से निकलते हैं, ब्रह्म संहिता के अंदर है। ब्रह्म संहिता वो शास्त्र है जो कि ब्रह्मा जी ने गोलोक धाम के अंदर जब भगवान कृष्ण की स्तुति करी थी, तो उसके बाद जब वो नीचे आए थे तो भगवान, तो ब्रह्मा जी शिव जी की अपने, सॉरी ब्रह्मा जी भगवान कृष्ण जो बालक हैं, वृंदावन में वो बालक थे, करीबन 11-12 साल की उम्र में वो छोड़ के गए थे वृंदावन। तो तब वो छोटे थे बड़े, तब उनकी पूजा कर, उनकी आराधना करने लग गए कि अरे सॉरी, उन्होंने कुछ किया था उनके लिए, हम उस डिटेल में नहीं जाते। तो कृष्ण भगवान कहते हैं अरे मुझको क्यों कह रहे हो मैं तुम्हारा परम पिता हूँ। तो ऐसे परम पिता आदि आदि पुरुष, बहुत अच्छा उनका, बहुत मेलोडियस है जो वो पूजा करते हैं। तो वो कहते हैं कि अरे मेरे को क्यों कह रहे हो, भगवान कृष्ण कहते हैं मेरे को क्यों मालूम है, सारा जगत जानता है कि नारायण है तुम्हारे पिता, क्योंकि जो ब्रह्मा जी हैं वो गर्भोदकशायी विष्णु से निकले हैं, तो उनको वो क्योंकि पानी में हैं तो इसलिए उनको नारायण कहते हैं, नार आयन मतलब पानी में जो नर है सबसे पहले नारायण। तो वो कहते हैं अरे, तो वो बताते हैं कि आप मेरे को मूर्ख ना बनाएं, सब जानते हैं कि नारायण का, शिव जी का, मेरा, हम सब का सोर्स जो है वो आप ही हैं। तो वो गोलोक चार्ट जो है उसमें लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में वर्सेस के रेफरेंसेस दे रखे हैं, तो कभी अगर आप वो पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। लेकिन खैर मैं ये कहना चाह रहा था, जैसे आपने फॉर एग्जांपल कहा ऐसा, और ऐसे काफ़ी लोग कहते हैं, मेरे मेरे काफ़ी फ्रेंड्स हैं जो ऐसा कहते हैं, और जिसमें कोई गलत बात भी नहीं है, क्योंकि बात सही है जो आपने कही कि भाई भगवान राम कृष्ण भगवान, वो तो हमको हमको मालूम है, उनका बचपन देखा है ग्रंथों के हिसाब से हमने। तो लेकिन यहाँ क्या कहते हैं, वे मूर्ख तथा अल्प अल्पियों के लिए मैं कभी भी प्रकट नहीं हूँ, उनके लिए तो मैं अपनी अंतरंगा शक्ति, अविनाश अगर आपको याद हो, शायद मैंने आपके साथ में एक वो कल शेयर किया था, उसमें हमने पिछले वर्सेस में जल्दी जल्दी कर लिया क्योंकि वो थोड़ा डिटेल की बात है। भगवान की चार शक्तियां हैं, एक है बहिरंगा शक्ति जो बाहर की है, एक है अंतरंगा शक्ति जो अंदर की है, और एक है बीच की मध्यांतर। तो हम जो शक्ति हैं, हम जो जीव आत्माएं हैं, हम भगवान की मध्यम बीच वाली शक्ति हैं। बीच वाली क्यों? क्योंकि हम माया में भी गिर सकते हैं और हम भगवान को भी पा सकते हैं, हम दोनों चीज़ें कर सकते हैं और ये हमारी चॉइस है। तो इसलिए हमको बीच वाली मध्य शक्ति कहते हैं। जो अंतरंगा शक्ति है वो सारी भौतिक जगत, वो सारी आध्यात्मिक जगत में, वो कभी उस शक्ति, वो शक्ति से कभी भी किसी को कोई नुकसान नहीं होता, वो शक्ति कभी भी जो तीन गुण है उसके अंदर नहीं आती, माया के अंदर नहीं आती। लेकिन जो अंतरंगा, सॉरी अदर वे राउंड बोला मैंने, जो नहीं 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 सॉरी सही बोला, जो बहिरंगा शक्ति है वो ऊपर है, जो अंतरंगा शक्ति है उससे जो भी चीज़ प्रकट होती है वो हम देख नहीं पाते, लेकिन वो सारी माया की वजह से हमको दिक्कत हो रही है। तो यहाँ वो बता रखा है, उनके लिए तो मैं अपनी अंतरंगा शक्ति द्वारा आच्छादित रहता हूँ। मतलब मेरी अंतरंगा शक्ति है जिसकी वजह से वो लोग मेरे को देख नहीं पाते। तो इसलिए हमको सबको ऐसा लगता है कि भाई भगवान का जो सही रूप है वो हमें पता ही नहीं लग पाता। क्यों? क्योंकि माया हमारे ऊपर काम कर रही है। और माया कहाँ से आती है? माया अंतरंगा शक्ति से भगवान के प्रकट होती है। अगर हम भागवतम पढ़ते हैं तो ये तीनों शक्तियाँ बहुत विस्तार में वहाँ पे समझा रखी हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ हिंट्स हैं उनके। अतः वे ये नहीं मान पाते कि मैं अजन्मा तथा अविनाशी हूँ। मतलब कि मेरा कोई जन्म नहीं हुआ और मेरा कोई, मैं अपने शरीर के साथ आया हूँ और शरीर के साथ गया हूँ। अगर हम भागवतम पढ़ते हैं तो भागवतम जो भगवत पुराण है उसके अंदर बारह अध्याय हैं और स्कंद हैं, सॉरी कैंटोज कहते हैं स्कंद, चैप्टर हैं जो अध्याय हैं, और स्कंद हैं जो कैंटोज हैं। एक कैंटो के अंदर बहुत सारे अध्याय, बहुत सारे चैप्टर हैं। तो जो ग्यारहवां, जो दसवां है, दसवां स्कंद है, उसका ग्यारहवां अध्याय है, यानी टेंथ कैंटो का इलेवेंथ चैप्टर जो है, उसके अंदर भगवान की वो लीला है जिसमें भगवान शरीर से जाते हैं। तो वहाँ पे बताते हैं कि भगवान जो अपना शरीर लेकर आए थे वो भी दिव्य है, वो दिव्य शरीर से आए थे और दिव्य शरीर को साथ लेके जाते हैं। तो लेकिन फिर वहाँ पे भी बताते हैं कि लेकिन बाकी लोगों को ऐसा पता नहीं लग पाता, उन उनके सामने है, जैसे दुर्योधन के सामने भगवान थे, उन्हें कभी माना ही नहीं भगवान थे वो। तो अभी अगर हम ऐसा कहें कि भाई उनका जन्म हुआ, उनका मरण हुआ, इसलिए भगवान नहीं थे वो, तो इसमें कोई सरप्राइज की बात नहीं है। जैसे मैं कहता हूँ कलयुग में तो लोग ऐसा करेंगे, इसमें सरप्राइज की क्या बात है, लेकिन यहाँ भगवान साफ कह रहे हैं कि वह लोग नहीं जान पाते। क्यों? क्योंकि मेरी अंतरंगा शक्ति के से छुपी हुई हैं सारी चीज़ें कि मैं अजन्मा हूँ और अविनाशी हूँ। लेकिन तुम समझो अर्जुन, तुम समझो कि तुम ऐसे ज्ञानी बनो। और इसके अंदर कौन सा ज्ञान दे रहे हैं? भगवत ज्ञान दे रहे हैं। तो भगवान अपने बारे में चीज़ें बता रहे हैं। जैसे हमने देखा पीछे भी ज्ञान था, हमने देखा चैप्टर फोर में भी ज्ञान था, दिव्य ज्ञान। चैप्टर पाँच में भी ज्ञान था, वो कर्म के लिए ज्ञान था। और चैप्टर छः के अंदर जो था वो अष्टांग के, सांख्य के। अब यहाँ जो ज्ञान है वो भगवान अपने बारे में ज्ञान दे रहे हैं साथ में। और ऐसे ही हम
यहाँ तो यहाँ तो वो ज्ञान दे रहे हैं ना जिसमें लिखा था कि इस ज्ञान के बाद तुम्हें और कुछ भी शेष नहीं रह जाएगा। सेवन चैप्टर की फर्स्ट श्लोक था, मेरे को जहाँ तक याद है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कि ज्ञान जो चाहिए वो आपको भगवान अपना इसमें दे देते हैं। अब इसके बाद भगवान जो बताएंगे, भगवान बताएंगे कि और अपनी शक्तियों के बारे में आप बताएंगे। ज्ञान हो गया इसके अंदर। जैसे नेक्स्ट चैप्टर जो आएगा एब्सोल्यूट, मतलब भगवान का भगवान का जैसे विराट रूप दिखाएँगे, तो वो ज्ञान नहीं है, वो भगवान अपनी शक्तियाँ दिखा रहे हैं कि देख लो। और वो भी एक्चुअली एक तरीके से अर्जुन ही कहते हैं कि मेरे को दिखाओ आप। तो भगवान ने कहा अरे नहीं पता लगेगा आपको, नहीं देख पाओगे। तो कहते हैं अच्छा नहीं देख पाएँगे, तो क्या अच्छा चलो मैं अपनी दिव्य शक्ति देता हूँ, मैं उससे देख लो। अब ये भी एक चीज़ है कि अद्वैत के अंदर अगेन, क्योंकि आपको इंटरेस्ट है अविनाश, कि अगर वो लोग ये कहते हैं कि भाई भगवान कृष्ण जो है वो भगवान नहीं थे, वो बस वो थे जो जिन्होंने जो ब्राह्मण रियलाइज हो गए थे, जैसे आदि शंकराचार्य जी हैं, गौतम बुद्ध हैं, वो उन लोगों को भगवत अपना बोधि मिल गई थी, ब्राह्मण रियलाइजेशन हो गई थी, तो बस ऐसे ही भगवान।
वो भज गोविंदम करने के लिए क्यों कहते हैं?
नहीं वो तो <laughs> वो अद्वैत
स्वामी विवेकानंद ने पूरी कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग, तीनों पे किताबें लिख दी, राजयोग चार किताबें लिख दी।
बिल्कुल सही, वो बात बिल्कुल
अगर नहीं मानते मेरे को समझ नहीं भैया, मैंने डिटेल में नहीं गया, बट मेरे को उनकी फिलोसफी थोड़ी ना पसंद आती है, मैंने इतनी डिटेल में नहीं गया, सीरियसली बता।
हाँ नहीं अरे पसंद, मैं वही तो कहता हूँ कि जो फिलॉसफी है वो बिल्कुल सही है। अद्वैत फिलॉसफी में कहीं कोई चीज गलत नहीं है।
बस भैया इसके आगे मत बोलना, हम Bhagavat Gita पढ़ते हैं, यही सब आप बोल देंगे सब सही है।
सिर्फ
भाई सिर्फ जो हमें इस बट लगा देते ना, वही यही प्रॉब्लम आ जाती है।
नहीं
मैं पढ़ूँगा और जब मैं पढ़ूँगा I will come back.
नहीं हाँ
मैंने पढ़ा ही नहीं, मैं आर्ग्यूमेंट नहीं कर पाऊँगा ना, मैंने नहीं पढ़ा।
अच्छा चलिए, हाँ नहीं आर्ग्यूमेंट नहीं, लेकिन जब आप पढ़ेंगे तो इस चीज को ध्यान रखिएगा जब आप फॉलोअर से मिलेंगे, क्योंकि पढ़ेंगे कैसे आप, जैसे आपने Bhagavat Gita शुरू करी तो आप हमारे साथ
भैया भैया एक ना वो जो रिस्पेक्टफुल पर्सनैलिटी होती है ना, आदि शंकराचार्य जी मेरे लिए रिस्पेक्टफुल पर्सनैलिटी। स्वामी विवेकानंद जी होते तो शायद आज हमारा धर्म ही ना होता।
वो हम
लोग हमें आज भी हमें मूर्ख समझ रहे होते जो बंदरों की पूजा करते हैं। भैया उन लोगों ने जहाँ हमारा धर्म को पहुँचाया है, हम हम बंदरों की पूजा करने वाले थे।
बिल्कुल
स्वामी विवेकानंद जी जिस लेवल पे गए तब जाके हमारी थोड़ी इज्जत हुई।
जी
मैं उस बंदे को कैसे मना करूं? ठीक है, मैं कह रहा हूँ ना, मैं कह रहा हूँ कृष्ण ही भगवान है।
नहीं
मैं मैं तो आज से नहीं, ये नहीं कि आप मेरे को अभी Bhagavat Gita पढ़ा रहे हो, मैं बस आपसे पढ़ने से पहले भी मैं कृष्ण भगवान को ही मानता हूँ। बट मैं स्वामी विवेकानंद जी ने हमारे धर्म के लिए इतना कुछ करा, मैं उनको कैसे भैया निरादर कर दूँ?
अच्छा अरे मैं कह ही नहीं रहा, नहीं मैं
मैं उनकी फिलोसफी को कैसे बोल दूँ गलत? मैं उनको कैसे कह दूँ उनकी फिलोसफी गलत है?
नहीं देखें ना, मैं ये कह रहा हूँ, मैंने पहले भी कहा, मैं फिर भी कहता हूँ, आदि शंकराचार्य जी बिल्कुल सही और स्वामी विवेकानंद जी बिल्कुल सही और अद्वैत फिलॉसफी बिल्कुल सही, कोई इसके अंदर शंका नहीं है, कोई डाउट नहीं है। <laughs>
भैया डाउट ये है, मैं बताता हूँ डाउट क्या। डाउट ये है कि प्रभुपाद जी ने ज्ञान योग नहीं करा, वो आँखें बंद करके नहीं बैठे।
हाँ। जी।
डाउट बस यहाँ पे आ गया। अगर वो आँखें बंद करके दस साल तपस्या कर लेते तो उनके लिए भी डाउट निकल गए होते।
नहीं।
He would also be in that category only.
नहीं।
बस डाउट ये है, आप वो चीज देख नहीं पा रहे और उन्होंने वो चीज देखी है।
अच्छा, नहीं।
आप बैठ जाओ दस साल, छोड़ दो मैं पढ़ाना, दस साल तक बैठ जाओ, दस साल के बाद मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, आपका आंसर मिल गया नहीं मिल गया।
अच्छा। जी, नहीं।
आपने बैठना है नहीं भैया, आपने क्लासेस पढ़ानी है, आपने भागवतम पढ़नी है, आपने भक्ति करनी है, आप आँखें बंद करके बैठो, आपको सारे आंसर वो दे देगा।
जी, लेकिन वही वाली बात है ना, जी इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जब जो फॉलोअर्स आपको मिलेंगे ना, जब फॉलोअर्स जो चीज़ कहेंगे, उनके साथ में बात होगी, तब बात करेंगे हम, ठीक है ना? लेकिन अगेन स्वामी विवेकानंद जी और शंकराचार्य जी, परमहंस योगानंद जी, ये सारे बिल्कुल सही हैं। कोई और कोई फिलॉसफी के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, फिलॉसफी हमारी उपनिषद की है, उपनिषद में कोई दिक्कत नहीं है। उपनिषद बिल्कुल 100% कन्फ
भैया मैं मैं गुरु ढूंढ रहा हूँ, मेरे को सब ढोंगी दिखते हैं। स्वामी विवेकानंद जी अभी आ जाना, अभी चरणों में उतर के ना अभी गुरु बना लूँ भैया, ऐसी ऐसी पर्सनैलिटी।
तो आप क्या करें ना, आप ये करें ना जैसे इसलिए कहते हैं ना कि गुरु परंपरा होती है, भाई वो चले गए लेकिन उनका वो तो है ना। अगर स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन ट्रस्ट बनाया है तो आप उसके अंदर जाके देख सकते हैं। परमहंस योगानंद जी का जो है योगोडा, आप उसमें जाके देख सकते हैं। शंकराचार्य जी ने बहुत अच्छी चीज़ क्या करी थी उस टाइम पे, उन्होंने चार अलग-अलग दिशाओं में चार बड़े-बड़े मठ बनाए थे। उन मठों में आप जाके बात कर सकते हैं। लेकिन
भैया मैं भैया कहीं नहीं जा रहा, मैंने भूल दिया कृष्ण भगवान को, आप ही रास्ते दिखाना, आप ही मार्गदर्शन करो, आपने जहाँ भेजना आप ही भेजोगे।
सॉरी मैं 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 अविनाश भूल गया कि माताजी माताजी भी क्लास में है, कहीं माताजी का ये मेरे बच्चे को भेज के रहेगा कहीं पे।
मैं तो
लेकिन ये मैं कह रहा हूँ आपको पढ़ाई करनी है उनसे।
नहीं नहीं नहीं, वो बिल्कुल वो बिल्कुल मैं बिल्कुल
अच्छा, लेकिन खैर मैं जो
बात मम्मी की भी मेरी बात हुई, मम्मी को भी बहुत फायदा हो रहा है, अच्छा लग रहा है, पुरानी चीजें रिवाइज हो रही है, कुछ नई चीजें सुनने को मिल रही है।
बहुत अच्छा। जी, बिल्कुल।
मम्मी भी Bhagavat Gita की एक किताब खरीद के घर में कल लेकर आ गई है, शील ऑल्सो स्टार्ट।
हरी बोल, वेरी नाइस, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। नहीं बिल्कुल।
इसलिए मैं आपका धन्यवाद दे रहा हूँ। जब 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 पूरी Bhagavat Gita खत्म हो जाएगी तो मेरा एक मन है कि एक बार मैं आपके चरण छूने के लिए लंदन आने की कोशिश करूँगा।
धन्य
मैं प्रॉमिस नहीं करता, या आप दुबई आ जाना या आप दिल्ली आ जाना, नहीं तो मेरे पैसे खर्च करवा के आप मुझे लंदन भेजोगे।
नहीं, भाई मेरे मेरे पैर छू के आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा भाई, ठीक है? Bhagavat Gita आप पढ़ रहे हैं, Bhagavat Gita पढ़कर ही आपको फ़ायदा होगा, ठीक है ना? लेकिन
वो पढ़ाने वाला है वो भी फायदा कराने वाला है।
<laughs> पढ़ाने वाले
पढ़ तो भैया हमने पहले भी पढ़ तो हमने रखी है, महाभारत में हमने देख रखी है, बट वो जो अब जो डिटेल के अंदर जा रहे हैं, डीपर मीनिंग में जा रहे हैं, वो वाली पहले अभी
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये ये डीप जाना चाहिए, हमें अपनी हमें अपनी संस्कृति समझ में आनी चाहिए, पुराण समझ में आने चाहिए, वेद पुराण, उपनिषद सब समझ में आना चाहिए और इसलिए अद्वैत और द्वैत वो दोनों समझ में आने चाहिए। और गजब है, गजब। मैंने आपके साथ में शेयर किया था उपदेशा मित्र, अपना उपदेशो मृत यूट्यूब के ऊपर सीरीज है, वो भी बहुत प्यारी है। उप, उपनिषद के अंदर से जो अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं उनको बहुत अच्छे से ड्रामा के रूप में है। वो पता नहीं मेरे को याद नहीं अब अगर कि कभी मैंने पहले देखी हो टीवी पे, लेकिन जैसे ऋषि आपने कहा कि आपके फ्रेंड को महाभारत पसंद है, तो अगर आप वो, मैं उसका लिंक ढूंढ के शेयर करूँगा, वो भी अगर आप देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं। हमारे, हम किस संस्कृति से आते हैं तब आपको पता लगेगा कि जैसे याज्ञवल्क्य एक नाम आता है, अष्टवक्र एक नाम आता है, ये वो संत हैं, ये वो साधु हैं, वो सेंट हैं, जो कि गजब हैं, जो जो हमारे, हम हम उनको रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन अभी इंद्रियों में फंस के तो हम खैर जानवरों से ज़्यादा अच्छे नहीं माने जा सकते। लेकिन खैर चलिए, बहुत अच्छा, हम यहीं पे रुकते हैं और जो अगले वर्ष आएंगे 26 से लेके 30 हम कल करेंगे, उसके अंदर हम जो जीव आत्माएं हैं, कैसे हमारा पतन होता है और क्या हमारा दिमाग खराब हो जाता है। इंग्लिश में वर्ड है बिविल्डरमेंट, मतलब हमारा सर चकरा जाता है, तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे तो और हमको पता लगेगा कि क्या, कैसे हम ऐसे ना ना कर पाएँ। तो चलिए हम कल यहीं से शुरू करेंगे।